कर देता हूं। और valuation of shares हमारा यूनिट नंबर थ्री का पार्ट है। इसमें दो मेथड है, एक है हमारा एसेट्स मेथड और एक है हमारा अर्निंग या डिविडेंड यील्ड मेथड के नाम से भी जानते हैं। इंट्रिंसिक मेथड भी इसको बोला जाता है। सर valuation of shares क्यों करते हैं? मान लेते हैं कि एक्स वाई जेड लिमिटेड एक कंपनी है और इस कंपनी के पास हजार शेयर है और इसका मार्केट प्राइस, फेस वैल्यू तो दस है, लेकिन इसका मार्केट प्राइस जो शेयर्स का है ना, मान लेते हैं कि एक हजार का है। नाउ ये कंपनी अपने आप को सोल्ड करना चाहती है किसी और कंपनी को। ये कंपनी चाहती है कि मुझे पी क्यू आर लिमिटेड खरीद ले। तो अगर ये कंपनी ये चाहती है कि इसको पी क्यू आर लिमिटेड खरीद दे तो कितने का बिकेगा? तो हम मार्केट प्राइस जो होता है ना, हजार इंटू हजार, यानी टोटल दस लाख रुपए में ये कंपनी बिक सकती है। तो आपने यहां देखा सर फेस वैल्यू का कोई मतलब नहीं बनता अगर हमें किसी कंपनी के बेचना है तो, ठीक है। दूसरा पॉइंट अगर हम लेके चले, क्यों वैल्यूएशन किया जाता है सर? वैल्यूएशन इसलिए किया जाता है कि आप अपने कंपनी का एक वैल्यूएशन लगा पाओ। जैसे कि सिंपल सी बात है, बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन को ना आपने, आपने देखा होगा स्टार्टअप, उनको बाहर से फंडिंग मिलती है। तो बहुत सारे स्टार्टअप को जो फंडिंग मिलता है बाहर से, तो उस फंडिंग को पता है कैसे होता है, ये valuation of shares पहले करते हैं, उसके कंपनी की नेटवर्थ क्या है उसके हिसाब से उनको शेयर्स मिलता है। तो सिंपल सी बात है, इन रीजन की वजह से हमारा valuation of shares निकाला जाता है। सर एक है हमारा नेट एसेट्स मेथड। तो नेट एसेट्स मेथड में कैसे निकालेंगे वैल्यूएशन वो देख लेते हैं। नेट एसेट्स मेथड, यहां लिखेंगे पर्टिकुलर। जनरली इस चैप्टर के अंदर हमारा कोई भी अकाउंट अकाउंट नहीं बनना, सिर्फ कैलकुलेशन वाला पार्ट होना है। नेट एसेट्स मेथड में हम सबसे पहले लिख लेंगे एसेट्स वैल्यू। सर कौन से वाला एसेट्स वैल्यू? मार्केट प्राइस। जितने भी एसेट्स वैल्यू है उसका मार्केट प्राइस लिख लेंगे। इसमें से माइनस कर देंगे हम लाइबिलिटी।
लाइबिलिटी कौन से वाला सर लाइबिलिटी? मार्केट प्राइस, यानी जो भी एसेट्स वैल्यू आएगा उसके अंदर हम हमेशा माइनस कर देंगे सर लाइबिलिटी वैल्यू। इसमें से हम जो भी आएगा माइनस करने के बाद, या फिर और भी आगे चलते हैं, इसमें से माइनस कर देंगे हम प्रेफरेंस शेयर होल्डर का जो भी क्लेम होगा, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल भी और क्लेम भी दोनों ही माइनस करेंगे, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल और क्लेम व्हाटएवर कॉल वो भी माइनस कर दोगे यहां से। फाइनली आपको एक ना यहां एसेट्स का वैल्यू मिल जाएगा, दैट इज आपको मिलेगा नेट एसेट। एग्जाम्पल भी देखेंगे और इसमें वापस से एड ऑन कर देंगे नोशनल, नोशनल कॉल, वापस से एड ऑन कर देंगे नोशनल कॉल, ये आ जाएगा हमारा एसेट्स वैल्यू या नेट एसेट्स बोल लो या टोटल एसेट्स, या इसको हम नेट ना बोल के इसको ग्रॉस बोल देते हैं, ग्रॉस एसेट्स, और इसका नाम दे देते हैं नेट एसेट्स वैल्यू। चलिए सर दोबारा देखते हैं। सर हम कौन सा मेथड कर रहे हैं? सर नेट एसेट्स मेथड कर रहे हैं। नेट एसेट्स मेथड करने के लिए हमें सारे एसेट्स का वैल्यू ले लेना है। कौन सा? मार्केट। जिसका मार्केट वैल्यू नहीं होगा कौन सा वैल्यू ले लोगे? बुक वैल्यू। माइनस क्या कर दोगे? लाइबिलिटी। माइनस क्या कर दोगे? प्रेफरेंस शेयर। अगर प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड एविडेंट एरियर वेरियर है वो भी माइनस करोगे, ग्रॉस आएगा। ऐड कर दोगे नोशनल कॉल। अब नोशनल कॉल को समझ लेते हैं, पहले हम समझेंगे अभी आपका वैल्यूएशन शेयर्स, यानी एक शेयर्स का क्या वैल्यू होगा। तो वैल्यू पर शेयर जो आएगा सर कैसे आएगा? नेट एसेट्स जो निकाला है divided by number of shares, divided by number of shares. कई बार हम नंबर ऑफ शेयर्स की जगह पे वैल्यू ऑफ शेयर्स रख लेते हैं, ये आ जाएगा हमारा एक शेयर का वैल्यू। हम अभी सवाल देखेंगे, सवाल से क्लियर होगा। अब हमें समझना है सर नोशनल कॉल क्या होता है। सर नोशनल कॉल क्या होता है? नोशनल लिखना था, नोशनल।
और नोशनल कॉल दो टाइम पे इस पे ऐड होगा, मैं सवाल बताऊंगा कब इसमें ऐड करना है, हर बार ऐड नहीं कर देना, कई बार ऐड हो भी सकता है और कई बार नहीं भी हो सकता, ठीक है ना। तो नोशनल कॉल क्या होता है? कॉल अमाउंट विच वॉज, या फिर मैं इसको बड़े आसान शब्दों में कह देता हूं अनकॉल्ड अमाउंट, अनकॉल्ड अमाउंट, ठीक है। चलिए सर, अनकॉल्ड अमाउंट मतलब एग्जाम्पल मान लीजिए दस हजार शेयर है at the rate ten rupees each, और जो पेड अप है वो आठ रुपए है। पेड अप कितना है यहां पे? आठ रुपए। तो आप देखिएगा यहां पे जो पेड अप है आठ रुपए है, तो कितने ऐसे रुपए हैं जो कि नहीं मांगे गए बताइए? दो रुपए। तो यहां पे नोशनल कॉल जो होगा ना इस वाले एग्जांपल में, दैट इज टेन थाउजेंड इंटू में टू, और ये होगा हमारा बीस हजार, ठीक है ना। क्या होगा ये? बीस हजार होगा। समझ में आ रही है यहां तक बात? क्लियर है यहां तक? तो नोशनल कॉल क्या होता है? अनकॉल्ड कैपिटल, ठीक है। कई बार ये यूज भी होगा, कई बार नहीं भी होगा। तो सिंपल सी बात है, सारे एसेट्स लाइबिलिटी को माइनस प्लस करके एक वैल्यू निकालते हैं, इससे निकलता है वैल्यू पर शेयर। इसके अंदर भी प्रेफरेंस शेयर का अलग निकालने को आ सकता है, इक्विटी शेयर का अलग निकालने को आ सकता है, दोनों अलग अलग हम देखेंगे। चलिए इस पे एक क्वेश्चंस कर लेते हैं, बेसिक सा, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन, फिर हमें समझ में आ जाएगा टेंटेटिव आइडिया। कहता है the following balance sheet of X limited इकतीस मार्च दो हज़ार सत्रह। आपके सामने कुछ इक्विटी है और कुछ एसेट्स है। फॉर्मेट क्या कहता है साहब? फॉर्मेट क्या कहता है? अरे एक लाइन तो एक्स्ट्रा खींच गया। अभी हम सिर्फ नेट एसेट से सीख रहे हैं। नेट एसेट <coughs> यहां पे लिखेंगे पहले हम एसेट। एसेट्स में क्या क्या आएगा, मार्केट वैल्यू। पहला हमें गिवन है, अगर ध्यान से देखें तो पहला क्या गिवन है सर, चलो यही ले लेते हैं, टेंजिबल एसेट्स 5 लाख, लेकिन ना नीचे भी जानकारी कह रहा है the fix assets were independently valuation 3.5 lakh. कहता है फिक्स एसेट्स जो था वो 3.5 लाख का था और गुडविल का वैल्यूएशन कितना लगाया गया, 50,000 रुपए। इसका मतलब जो सर यहां पे फिक्स एसेट्स है और जो यहां पे गुडविल है इसको नहीं लेना आपने, क्योंकि इसके कौन से वैल्यू को कंसीडर करेंगे, मार्केट वैल्यू। तो यहां पे आ जाएगा फिक्स एसेट्स, यहां आ जाएगा फिक्स एसेट्स, दैट इज आ गया आपका 3.5 लाख, और यहां पे क्या आ जाएगा सेकंड हमारा गुडविल, दैट इज कितने आ जाएंगे 50,000। सर अदर एसेट्स की बात कर लेते हैं। करंट एसेट्स कहता है 2 लाख। इस क्वेश्चंस में हमें कोई और एसेट्स नहीं गिवन कि इसका वैल्यू क्या होगा, कुछ नहीं बता रहा, तो हम current assets as it is ले लेंगे। करंट एसेट ये आएगा हमारा 2 लाख। टोटल अगर कर लें हम इसको तो 6 लाख रुपए का हमारा ये एसेट्स कहीं ना कहीं बन रहा है। अब इसमें से लेस कर देंगे सर लाइबिलिटी। सर लाइबिलिटी में देखा जाए तो शेयर कैपिटल की तो बात ही नहीं करेंगे हम, रिजर्व एंड सरप्लस और ये भी हम इनकी बात नहीं करेंगे माइनस करते टाइम। हाँ प्रेफरेंस शेयर होता तो जरूर माइनस करते। अगर मैं फॉर्मेट में दिखाऊं तो देखो मैंने प्रेफरेंस शेयर बोला हुआ है, सिर्फ इक्विटी और रिजर्व एंड सरप्लस को नहीं लेंगे। लॉन्ग टर्म बोरोइंग 5% डिबेंचर 1 लाख रुपए का, तो long term borrowing sir long term borrowing 1 lakh.
अगर वॉइस अगर बीच में रुक जाए बाय चांस तो हैंड रेज कर दीजिएगा या कमेंट पे लिख दीजिएगा, पता चल जाएगा मुझे। लॉन्ग टर्म बोरोइंग के बाद अदर ट्रेड पेबल है हमारे पास, क्या है? Trade payable. Sir trade payable कितने दे रखे हैं? एक लाख तीस हजार, समझ रहे हो? अगर इन दोनों को हम माइनस कर दें तो हमारे पास जनरेट हो जाएगा, और तो कुछ है नहीं, नेट एसेट। नोशनल कॉल वगैरह चेक कर लो, नहीं है। बाकी नोशनल कॉल की मैं चर्चा करूंगा, होता क्यों है और ऐसा क्यों करते हैं। तो छह में से दो तीस माइनस करोगे तो क्या आ जाएगा? तीन लाख सत्तर हजार, यही आएगा ना, तीन सत्तर। अब वैल्यू पर शेयर निकालने का क्या फॉर्मेट है, क्या फॉर्मूला है? अरे वैल्यू पर शेयर निकालने का क्या फार्मू-, फॉर्मूला है? Value of share is equal to net asset divided by number of shares. और कौन से वाले शेयर? Equity share. तो मेरे एग्जाम्पल में आप देखोगे तो क्या पाओगे सर, यहां पे जो नेट एसेट्स का वैल्यू की बात करूं तो वो निकल के आया 370। इसको डिवाइड कर देंगे नंबर से, तो आपको पता है कि 4 लाख रुपए का है तो नंबर 10 रुपए का एक है, तो नंबर इजीली निकाला जा सकता है। दैट इज 4 लाख इनटू में डिवाइडेड बाय कितने आ गए, 40,000। तो अगर यहां हम 40,000 कर दें तो एक शेयर का वैल्यू निकल जाएगा। कितना आ रहा है? 9.25, ठीक है ना, 9 पॉइंट। इसको एक अलग ढंग से भी निकाला जा सकता है, आप ऐसे भी कर सकते हो, value of assets, value of asset, assets कह रहा हूं सॉरी, शेयर्स आप लिख लो नेट एसेट और मैंने बोला नीचे वैल्यू ऑफ शेयर लिख लो। नीचे मैंने क्या बोला, वैल्यू ऑफ शेयर्स। मेरा यहां अपना खुद का ये फॉर्मूला बनाया हुआ समझ लो। वैल्यू ऑफ शेयर्स का मतलब है कि आज शेयर कैपिटल कितने का है। तो देखो शेयर कैपिटल चार लाख का था, तो ऐसे सिचुएशन में आप क्या करोगे सर, तीन लाख सत्तर हजार डिवाइडेड बाई चालीस हजार मत करो, कितने कर दो, चार लाख, थ्री सेवेंटी डिवाइडेड बाई चार लाख, तो ये आ गया nine point, sorry zero point, zero point nine two five ये निकल के आया है। लेकिन सर पीछे के आंसर में और इस आंसर में तो फर्क है, यहां तो नाइन पॉइंट टू फाइव आ रहा है, तो यहां ये निकला है एक रुपए की वैल्यू, ये जो निकला है ना वो निकला है एक रुपए की वैल्यू ये बनेगी। अगर आपका एक रुपए फेस वैल्यू है तो उसका मार्केट प्राइस ये बनेगा। तो आपको फेस वैल्यू कितने का है, तो नाउ वैल्यू ऑफ शेयर्स निकलेगा आपका फेस वैल्यू से मल्टीप्लाई कर दीजिए। फेस वैल्यू है कितने का, दस रुपए का एक फेस वैल्यू है और इनटू में जीरो पॉइंट नाइन टू फाइव, तो आपका रिजल्ट वही आ जाएगा नाइन पॉइंट टू फाइव। देखिए समझे, या पहले डिवाइड कर दीजिए या बाद में मल्टीप्लाई कर दीजिए, आप बात वही आ जाएगी। क्लियर है यहां तक? जितने बच्चे भी लाइव है सभी को क्लियर है बता दे फटाफट से, जितने बच्चे लाइव हैं। अंजलि, हंसुका, राघव, मेघा, लकी, रूपम, भूमि, रूपन, हिमांशी, जितने बच्चे लाइव है, कृष्णा, अमरजीत, आपको समझ में आ रहा हो तो पार्टिसिपेट करिए, बताते जाइए। आपके जो डाउट है hand to hand sort out होते जाएंगे। सर क्लियर है, सभी बच्चे कह रहे हैं क्लियर है। बहुत ही आसान चैप्टर और दस नंबर का एक सवाल आएगा ये दस नंबर का। देखो कॉर्पोरेट अकाउंट मुश्किल जरूर है, लेकिन स्ट्रेटेजी अगर बना लो ना आप, तो कोई बच्चा इसमें फेल ही नहीं हो और मार्क्स भी अच्छे आ जाए। हम क्या करते हैं, पेपर जब भी एनालिसिस किया है ना तो पेपर टफ आया था, सौ नंबर का पेपर है, पेपर सब बहुत टफ था। कितने नंबर का टफ है ढूंढोगे तो पांच नंबर का पेपर टफ आया था। पांच नंबर का क्वेश्चन पता ही नहीं यार क्या पूछ लिया। उस सवाल की चर्चा होती है पूरे क्लासरूम के अंदर, पूरे एग्जामिनेशन हॉल में कि यार ये क्वेश्चन आया कहां से। उसकी चर्चा कोई नहीं करेगा जो नाइंटी फाइव का एज इट इज बुक से उठ के आया है, उसके किसी को लेना देना नहीं है। किसके पीछे भागेगा वो कि फाइव मार्क्स का यार पता नहीं कौन सा क्या पूछ लिया, ये वाला रह गया, ये हो जाता तो बढ़िया था। भाई उसके चक्कर में आपने नाइंटी फाइव गवा दिए। तो इसके अंदर आपके कुछ चैप्टर मुश्किल हैं, और बाकी जो सबसे मुश्किल चैप्टर था वो तो सेमेस्टर टू से हटा ही दिया गया होल्डिंग चैप्टर को। तो ये अब कई बच्चे बोलते हैं सर एमेलगमेशन थोड़ा टफ लगता है बच्चों को, मेरा मानना है एमेलगमेशन टफ लगता है, तो एमेलगमेशन भी दस का आ रहा है और ये भी दस का आ रहा है, तो पहले आप इसको ग्रैब कर लो ना, इसमें कुछ भी नहीं है, आप आगे आगे देखोगे बिल्कुल सिंपल यही फॉर्मेट में चलने वाला है। चलिए सर एक और सवाल देखते हैं आपके लिए। <coughs> क्या कहता है, ascertain the value of equity share, question number one, the equity share capital आपको दे रखा है, क्वेश्चन नंबर वन को ही मानना है, लेकिन वहां पे इक्विटी शेयर चार लाख रुपए की बजाय कितने हैं हमारे, तीन लाख, जिसका made up thirty thousand equity share दस रुपए का एक, यहां रुपीस गलत लग गया। चलिए, एंड प्रेफरेंस शेयर कैपिटल एक लाख रुपए का जो कि हजार रुपए का है और उसकी वैल्यू कितनी है, सौ रुपए। पिछला ही सवाल मानते हुए बस थोड़ा बहुत चेंजेस किया है कि द इक्विटी शेयर कैपिटल तीन lakh made up thirty thousand equity share, यहां रुपीस गलत लग गया है, दस का एक तो थर्टी थाउजेंड दस को करोगे तो तीन लाख हो जाएगा, ठीक है ना, समझ में आ रहा है आपको। valuation of shares निकाल, तो अगेन नेट एसेट्स अब निकालना नहीं पड़ेगा, पहले वाला ही सवाल का ले लेते हैं। नेट एसेट्स में सीधा सीधा वही ले लेता हूं। हमारा नेट एसेट्स जो था वो कितने का था, देखिए तीन लाख सत्तर हजार, लेकिन लेकिन ध्यान दीजिएगा इसमें एक पॉइंट माइनस करना बाकी है प्रेफरेंस शेयर। तो मैं यहां पे नेट एसेट्स जो ले रहा हूं वो थ्री सेवेंटी ले रहा हूं और बस इसमें से प्रेफरेंस शेयर को माइनस कर देंगे, लेस कर देंगे preference share capital that is एक लाख, है ना, तो रिजल्ट आउटकम आ जाएगा हमारा दो लाख सत्तर हजार। और नंबर ऑफ शेयर्स दे रखे हैं आपको दैट इज थर्टी थाउजेंड, ठीक है। आपका वैल्यू ऑफ शेयर्स निकाल लीजिए, value of share is equal to two seventy divided by thirty thousand is equal to nine. तो दोनों सवाल में आपने देख लिया प्रेफरेंस शेयर होगा और हमने किसकी वैल्यूएशन निकाला है, सिर्फ इक्विटी की सीख रहे हैं, बाद में हम प्रेफरेंस की सीखेंगे, ठीक है। यहां तक किसी को कोई दिक्कत?
अब कई बार क्या होता है कि कंपनी ना बहुत टाइप के शेयर इशू कर देता है, दस रुपए वाला, पंद्रह रुपए वाला, बीस रुपए वाला, और उसके अलग अलग वैल्यू होते हैं। तो उसको कैसे किया जाए? एक टाइप का सिंपल था तो एक से डिवाइड कर दिया। मान लो एक दस वाला शेयर है, एक बीस वाला, तो दोनों तो अलग अलग हो गए ना। तब डिवाइड कैसे करेंगे इसके बाद हम वो सीखेंगे जब एक से ज्यादा क्लास ऑफ शेयर्स कंपनी हो। उसे बंद कर देना एक बार, एक से ज्यादा क्लास हो, और फैन भी ऑफ कर दो उधर वाला, हाँ, एक से ज्यादा जब क्लास हो, ठीक है ना। नौ रुपए, नौ रुपए, नौ रुपए, सभी बच्चों का जवाब आ गया था नौ रुपए। अगला एग्जाम्पल आपके सामने। अब यहां पे शेयर देखिए, कंपनी के शेयर तीस हजार शेयर हैं बीस रुपए वाले, जो कि पूरे पेमेंट आया है। पच्चीस हजार शेयर हैं बीस वाले, जिसमें से मात्र आठ रुपए आया है। पंद्रह हजार शेयर हैं दस वाले, जिसके अंदर हमारा ये वैल्यू दे रखा है। हजार शेयर है हमारे दस वाले, जिसके अंदर पांच रुपए पेड अप है। और कंपनी की सारी डिटेल है। कहता है गुडविल जो कंपनी का होगा वो पंद्रह हजार का हो जाएगा, बिल्डिंग बारह लाख रुपए का हो जाएगा, मशीनरी तीन लाख रुपए का हो जाएगा, इन्वेस्टमेंट आपका हो जाएगा पैंतीस हजार रुपए का, स्टॉक हो जाएगा ढाई लाख रुपए का, एंड डेटर हो जाएगा आपका वन नाइन्टी थाउजेंड का। There was a contingent liability rupees twenty thousand, और एक और लाइबिलिटी हमारे पास उठ के आ गया कहीं बाहर से, दैट इज हमारे पास twenty thousand. Determine the value of different share, सभी शेयर्स की वैल्यूएशन बताइए। समझ में आया? समस्या यहां पे क्या है सर, यहां पे शेयर्स के प्राइस अलग-अलग हैं, है ना। तो अगर एक सिंपल शेयर होता तो नेट एसेट्स निकाला और डिवाइड किया, झट से आंसर आ गया। लेकिन यहां पे थोड़ा हमें अलग से भी देखना पड़ेगा। अब देखो यहां पे, यहां पे इस वाले क्वेश्चंस को ना विदाउट नोशनल कर रहा हूं मैं, विदाउट नोशनल। आप नोशनल को मानते हुए करिए, और दूसरा कर दूंगा मैं विद नोशनल, यानी सवाल के अंदर पूछा नहीं गया लेकिन मैं दो तरीके से निकालूंगा। एक नोशनल कॉल को नहीं मानेंगे, सिंपल कर देंगे, और एक जब नोशनल कॉल को मानेंगे तो कर देंगे, ठीक है ना, उसके हिसाब से कर लेंगे। चलिए सिंपल वही फॉर्मेट है, फॉर्मेट में कोई बदलाव नहीं है। सारा एसेट्स लिख लेंगे पहले हम।
एसेट, अब एसेट्स में देखा जाए तो हमारे पास टेंजिबल में बिल्डिंग है, तो हमारे पास बिल्डिंग यहाँ पे छह लाख रुपए गिवन है, लेकिन हम इस छह लाख का यूज नहीं करेंगे क्योंकि हमें वैल्यूएशन नीचे गिवन है बारह लाख। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा बिल्डिंग दैट इज बारह लाख एंड ये वाला हो गया डन। मैं कट करता जाता हूं। मशीनरी, मशीनरी की भी वैल्यू हमें नीचे अलग से गिवन है तीन लाख रुपए, मशीनरी तीन लाख रुपए। मशीनरी के बाद देखा जाए तो अब हमारा अगला क्या गिवन है, मशीनरी भी हो गया, इसे भी कट कर देते हैं। गुडविल पच्चीस हजार, उसकी भी वैल्यू गिवन है पंद्रह हजार, पंद्रह हजार। इसके बाद करंट एसेट्स की हम बात करें तो इन्वेंट्री, इन्वेंट्री की भी वैल्यू हमें गिवन है, दैट इज कितने का था हमारा इन्वेंट्री यहाँ पे, स्टॉक ढाई लाख रुपए। कुछ बच्चे बोल सकते हैं सर ऊपर इन्वेंट्री नीचे स्टॉक हो सकता है, चिंता करने की कोई दिक्कत नहीं, दोनों का मतलब एक ही है। इसके बाद ट्रेड रिसीवेबल यानी डेटर दो लाख है, नीचे गिवन है एक लाख नब्बे हजार। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट का तो कोई वैल्यू थोड़ी होगा, ये सेम ही रहने वाला है। कैश कितने का, इसका मार्केट प्राइस नहीं होता कुछ भी। अदर करंट एसेट्स क्या इसका गिवन है हमें, बताइए। हाँ नहीं गिवन, तो हमें इन्वेस्टमेंट वैल्यूएशन ले लिया, ये ले लिया, इन्वेंट्री ले लिया, स्टॉक ले लिया, इन्वेस्टमेंट नहीं, अच्छा इन्वेस्टमेंट रह गया, चलो ले लेंगे। अदर करंट एसेट्स पहले ले लेते हैं, दैट इज हमारा कितने का है,
वो पीस
ओके ये बोल रहे हैं कि सर ये नीचे आएगा, ये बीस है, है ना, और ये कितना है वन, और इन्वेस्टमेंट की भी वैल्यूएशन है कितने का है पैंतीस हजार। तो सर ये एसेट्स आ जाएगा। अगर टोटल करें हम एसेट्स का तो क्या आता है, बारह लाख, तीन लाख, नौ लाख बावन हजार। क्रॉस वेरीफाई कर लीजिएगा प्लीज। हाँ अच्छा, हाँ वो तो बारह है, उसमें बारह हजार हो गया, एक बीस ले लिया मैंने उसको।
इक्कीस लाख चालीस हजार, चेक कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी के जितने स्टूडेंट भी है चाहे लाइव में, मैं कैलकुलेशन तो जल्दी जल्दी में कर रहा हूं, आप एक बार टोटलिंग भी करते रहिएगा ताकि आपको सो दैट पता चल जाए। अब पता नहीं इसमें क्या आ रहा है, ये कैलकुलेटर थोड़ा दूसरे टाइप वाला है। हाँ सही है, इक्कीस चालीस, इसमें पता नहीं कैसे दिखा रहा था। लेस करेंगे, और ऑफलाइन वाले बच्चे तो कैलकुलेटर लेके आए, लेस करेंगे हम लाइबिलिटी। लाइबिलिटी के अंदर नंबर वन पे देखा जाए तो नंबर वन पे हमारा एक ही है और नंबर टू कुछ है ही नहीं, दैट इज क्रेडिटर। और कितने का है क्रेडिटर? दैट इज ये निकल के आ गया उन्नीस लाख चालीस हजार, ये आ गया हमारा नेट एसेट्स, ठीक है। उन्नीस लाख चालीस हजार आ गया हमारा नेट एसेट्स। यहां तक कहानी समझ में आया, ये निकाल लिया। अब जिसका आप वेट कर रहे हो उसके बारे में देखते हैं, यानी सर इसको कैसे डील करोगे, मुद्दा तो ये है, और यही जानना चाह रहे हैं कि इसको डील कैसे करोगे आप। तो चलिए नेक्स्ट पेज पे देखते हैं इसका डील। सबसे पहले इन सभी जितने प्राइस दे रखे हैं ना, इन सभी प्राइस को टोटल कर लेंगे, सभी प्राइस को टोटल कर लेंगे। हम ये पता कर लेंगे इनका टोटल वैल्यू। उसके दो तीन तरीके हैं, लेकिन मैं सिंपल वाला मेथड लेके चल रहा हूं, ठीक है। तो सबसे पहले इसका टोटल कर लेंगे, दैट इज छह लाख, दो लाख, दस लाख। कितने आ गए हमारे? दस लाख। इसका टोटल चेक कर लेना, ठीक है ना, और कुछ रह तो नहीं गया? नहीं रह गया। टोटल क्या आ गया हमारा? दस लाख, ठीक है, एक जीरो कम, लो जी, ठीक है। अब इस दस लाख में ध्यान देना, दो टाइप के शेयर्स हैं। जो हमारा दस लाख का आया है ना, हमारा नेट एसेट्स जो आ रहा है, मैं इधर भी लिख लेता हूं, वो दैट इज था हमारा उन्नीस लाख चालीस हजार, और जो इक्विटी शेयर कैपिटल आया था ना, इधर ही लिख लेते हैं, इक्विटी शेयर कैपिटल कितना आया था? दस लाख। इस दस लाख में ना दो टाइप के शेयर्स हैं, एक जिसका फेस वैल्यू है बीस रुपए और एक जिसका फेस वैल्यू है दस रुपए, ठीक है, दो फेस वैल्यू वाले हैं सर। अच्छा, कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी रह गया, ठीक है ठीक है, ध्यान नहीं दिया। कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी बीस हजार रुपए हमारे रह गए, क्योंकि सारे लाइबिलिटी माइनस करेंगे ना।
less contingent liability कितने? बीस हजार। सर ये कॉन्टिजेंट लाइबिलिटी क्या है? मे बी ये अकर हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता, दैट इज आपका बीस हजार। तो इक्कीस लाख चालीस हजार और बीस हजार। अभी भी मुझे इस टोटल में दिक्कत लग रही है, कुछ भूल तो नहीं गए? चेक करो एक बार, मुझे इस टोटल में कुछ मिसिंग लग रहा है, कोई अमाउंट आगे पीछे तो नहीं हुआ। वन थर्टी ट्रेड रिसीवेबल, चलो कोई नहीं। ये हमारे दो टाइप के शेयर्स हैं, ठीक है। अब इसके अंदर भी देखा जाए ना, अगर आप ध्यान से देखो तो सवाल क्या कहता है सर, इसके अंदर भी देखा जाए तो इसके अंदर भी एक तो वो है जो फुल्ली पेड अप है और कुछ शेयर वो है जो कि पार्टली है। सेम यहां कुछ शेयर फुल्ली है और कुछ शेयर पार्टली है। जो फुल्ली तो बीस दे रहा होगा, पार्टली कितने दे रहा है क्वेश्चन कह रहा है आठ, फुल्ली तो दस दे रहा होगा, पार्टली क्या कह रहा है क्वेश्चन में देखो पांच रुपए। एक यहां ये भी समस्या है कि भैया सबने सारे सारे पैसे नहीं दिए। अब हम क्या करेंगे, हम sir value of value of share निकालेंगे, लेकिन पर रुपी निकालेंगे, एक रुपए की क्या वैल्यू पड़ेगी, तो दैट इज आ जाएगा उन्नीस लाख चालीस हजार। हाँ ये भी चेंज होगा ना, उन्नीस बीस, उन्नीस लाख बीस हजार, उन्नीस लाख बीस हजार, और इसका पूरा वैल्यू ले लेते हैं हम दस लाख। हमने देखा था ना, अभी इसको दो तरीके से निकाल सकते हैं, तो दैट इज आ जाएगा उन्नीस लाख बीस हजार डिवाइडेड बाय दस लाख, one point nine two, one point nine two. ये कितने का प्राइस आया? एक का आया। तो अगर मैं वैल्यू ऑफ शेयर निकालूं शेयर जिसका फेस वैल्यू कितना था 20, तो अब इसका क्या आएगा सर 1.92 एक रुपए का, और हमें चाहिए कितने का, 20 का, तो दैट इज कितना होगा हमारा 1.92 इंटू में 20, 38.4। ठीक है, अब यहां पे ये तो एक पार्ट हो गया, इसी का सेकंड क्लास था जिसके अंदर अगेन 1.92 और वो भी 20 वाला ही था, लेकिन फर्क ये था कि इसने 8 ही मात्र पेड किए हैं, तो जितना पेड नहीं किया वो यहां से माइनस कर दोगे आप, जितना पेड नहीं किया माइनस कर दोगे, तो ये 38.4 माइनस में 12, ये आ जाएगा आपका शेयर का वैल्यू 26.4। वैल्यूएशन करने का ये तरीका होता है। अगर कुछ बच्चे सोच रहे हैं सर इसको ऐसे कर दो आप, तो आपके शेयर्स 8 रुपए की वैल्यू आ जाएगी, 8 इंटू में 1.92, तो ये गलत हो जाएगा, ये 15 रुपए क्या होगा, गलत होगा हमारा, ठीक है ना। तो जितने शेयर्स के पैसे नहीं मिले उसको क्या करना है आपने, माइनस कर देना। पूछे क्या पूछ रहे हो? हाँ ये गलत आ रहा है, ये तो हमें 20 रुपए का शेयर का फेस वैल्यू था, उसमें से 12 रुपए नहीं मिले थे, ये देखो उसमें से 8 ही मिले ना दूसरे वाले, दूसरा क्लास शेयर का शेयर्स के देखो ये वाले, इसने सिर्फ 8 ही पेड अप है, ठीक है। Third part value of share, तो सर वैल्यू ऑफ शेयर देखा जाए 1.92 है और फेस वैल्यू 10 फुल्ली पेड अप है, तो 19.2, ठीक है। Fourth point value of share, जहां पे अगेन 1.92 उसका भी फेस वैल्यू 10 रुपए है, माइनस करोगे जो नहीं दिया 5 रुपए, तो 19.2 माइनस में 5 रुपए, ये आ गया 14.2। सर ऐसा क्यों हो रहा है? देखो वैल्यूएशन तो आपका 1 रुपए का निकल गया, आपका फेस वैल्यू के हिसाब से वैल्यूएशन अड़तीस रुपए चार है, तो मान लेते हैं आपके पूरे शेयर का 38, जितना शेयर होल्डर ने नहीं दिया सामने वाले किसी को अगर बेचते हो, मान लेते हैं आपका वैल्यूएशन आया अड़तीस रुपए चालीस पैसे, आपको कोई मिल गया कि भाई मेरे शेयर मैं बेच रहा हूं इस कंपनी के अंदर, बोले कितने का बेचेगा, बोला देख आज की डेट पे अड़तीस रुपए चालीस पैसे का है, वो खरीद लेगा। खरीदने के बाद उसे पता चलता है यार अभी तो 2 रुपए तेरे को कंपनी को देने भी बाकी है, तो मैं अड़तीस चालीस क्यों दूं, तो दो रुपए मैं कंपनी को बाद में तो दूंगा, तो वैल्यूएशन तो तूने पूरे बीस के लगाए हैं, लेकिन दो मेरे को देने पड़ेंगे तो महंगा पड़ जाएगा ना, तो मैं तेरे को छत्तीस रुपए चालीस पैसे दे देता हूं और दो मैं बाद में कंपनी को दे। समझ में आ रही है? तो इसलिए जो नहीं दिया होता उसको क्या कर देते हैं, माइनस। तो ये चारों वैल्यूएशन हमारा यहां पे निकल के आ गया। ये विदाउट नोशनल है, जिसमें नोशनल का देखो मैंने कहीं से कहीं तक कोई डिस्कशन नहीं किया, या मैं अगले सवाल में कर लूंगा नोशनल का, पहले यहां तक देखो आप। देखिए सवाल, ये विदाउट नोशनल किया है मैंने अपने हिसाब से। आंसर चेक करोगे तो आंसर में ये थोड़ा सा एरर है, आंसर में ये तो ये आंसर में एरर है थोड़ा, या इस आंसर को हटा देते हैं। आप जो मैंने कराया वो देखिए, उन्होंने दूसरे तरीके से अभी उसमें आंसर निकाला वो वो भी आएंगे हम कि nine one point nine two into में फाइव करोगे ना तो आ जाएगा वो one point nine two into में फाइव तो आ जाएगा नाइन पॉइंट सिक्स। वो दूसरे तरीके से, पहले आप ये देखो, ये समझ में आया, वैल्यूएशन आपका एक्चुअल ऐसे निकल, ठीक है, ये विदाउट नोशनल है। यहां तक किसी बच्चे को डाउट, यहां तक किसी बच्चे को डाउट, फिर मैं नोशनल वाला लेके कर लूंगा, कैसे आएगा नोशनल विदाउट नोशनल हमें करना है क्या है। कई बार एग्जामिनर देखो इसके अंदर होता क्या है, कई बार हमें रियलाइज होता है कि हमें ना ये जो दो रुपए है अभी जल्दी से मिल जाएंगे एक महीने बाद ही, और valuation of shares करो तो शेयर्स का वैल्यूएशन करने में भी लग जाएगा आपका एक महीने का टाइम। तो ऐसा थोड़ी है कि सवाल एग्जाम वाले थोड़ी है कि आपने उठाया और कर दिया, भाई बहुत मेहनत करनी पड़ती है बड़ी बड़ी कंपनी के अंदर, तीन तीन चार चार महीने तो सिर्फ प्रॉफिट एंड लॉस बनाने में लग जाते हैं उनको। तो अब मुझे लगता है कि मैं नियर दस दिन बाद मैं इसके पैसे मांग लूंगा, और ये भी कंफर्म है भाई कि दस दिन बाद पैसे मांगूंगा और दस दिन बाद मुझे वैल्यूएशन भी बतानी है। तो दस दिन में जब पैसे आ ही जाएंगे तो हम अजम्पशन कर लेते हैं जो कॉल्स इन एरियर है वो तो रहेगा ही नहीं ना, दस दिन बाद कॉल्स इन एरियर वो तो आ ही जाएंगे। तो इसलिए कॉल्स इन एरियर वेरियर छोड़ो, सबको जोड़ के ही कर लो। और दस दिन बाद जब पैसे आपके पास आएंगे तो कैश आएगा, तो एसेट्स बढ़ जाएगा। इसलिए मैंने यहां पे नोशनल को कहा गया, मैंने फॉर्मेट में ऐड कर दिया, ऐड यहां पे ऐड है लेस है, मैं भूल गया, ऐड होना था, ऐड कर दे, क्योंकि दस दिन बाद तो पैसे आ ही जाने हैं भाई साहब, और वैल्यूएशन मैं अभी बता देता हूं, तो ये ऐड हो गया। और जो हम वैल्यू ऑफ शेयर्स निकालते हैं ना, यहां पे भी टोटल वैल्यू ले लेंगे, ऐसा नहीं कि जिसके पैसे नहीं मिले वो नहीं, टोटल ले लेंगे, भाई नहीं मिला कोई बात नहीं, मिल जाएगा, समझ रहे हो। तो इसी सवाल को एक बार हम वैसे करते हैं, जब मान लेते हैं कि नियर बाय 10 से 12 दिन में पेमेंट करना पड़ सकता है, ये सवाल बोलेगा, और वैसे हमेशा सवाल के अंदर आपको नोशनल कॉल ऐड करना पड़ेगा। नियर बाय 10 से 15 दिन बाद पेमेंट करेंगे, तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा सर, ऐसे सिचुएशन में होगा हमारे पास नेट एसेट्स था सर नेट एसेट्स था दैट इज हमारे पास उन्नीस लाख बीस हजार, ठीक है। अब थोड़ा हमें शेयर्स को समझना पड़ेगा, इक्विटी शेयर को। Number one type, number two type, number three type, number four type. Number one type जो था तीस हजार बीस रुपए का, तीस हजार शेयर, और ये कितने का था? बीस रुपए का, दैट इज आपका छह लाख। नंबर दो था पच्चीस हजार बीस का, लेकिन आठ ही मिले थे, तो पच्चीस हजार थे और जिसमें मिले कितने? सिर्फ आठ रुपए, तो ये कितना आ गया था हमारा? दो लाख। नंबर तीन था हमारा दस रुपए पूरे मिल चुके थे, दस रुपए पंद्रह हजार पूरे मिल चुके हैं, उसके बाद दस हजार था, दस हजार, तो दैट इज एक लाख, दस था पंद्रह, पंद्रह था ये, पंद्रह हजार। अब है हमारा दस हजार, दैट इज हमें पांच रुपए मिला, तो पचास हजार। तो देखा जाए तो ये तो वो वैल्यू है जिसके अंदर आपको पेमेंट मिला है, लेकिन नियर बाय आपको बाकी के भी तो पेमेंट मिल जाएंगे ना, जो कि कॉल्स इन मान सकते हो कि मांग लेंगे, तो हम उसको भी एड ऑन कर देते हैं। ये डेढ़ लाख, अच्छा डेढ़ लाख, ये लो डेढ़ लाख, चलो नियर बाय, यानी ये टोटल तो दस लाख है, ठीक है फाइन, ये तो आज के बैलेंस शीट के हिसाब से है ना, लेकिन हम जानते हैं कि आठ से दस दिन में पैसे मिल जाने हैं, कितने मिलने हैं उसको वापस ऐड कर दो इसमें, तो शेयर्स का वैल्यू प्राइस बढ़ जाएगा ना। तो कितने मिलने हैं सर? इससे बारह रुपए मिल जाएंगे, यानी नंबर वन आपको बारह रुपए मिल जाएंगे कितने शेयर से? पच्चीस हजार से। नंबर दो आपको पांच रुपए मिल जाएंगे किससे? दस हजार से, यानी नियर बाय फ्यूचर में हमें पैसे मिलने वाले हैं इसका और इसका, इसके मिल जाएंगे हमें पचास हजार और ऊपर वाले के कितने मिल जाएंगे? तीन लाख, यानी नियर बाय हमें साढ़े तीन लाख रुपए मिलने वाले हैं। तो जो साढ़े तीन लाख हमें मिलेगा वो एड ऑन हो जाना चाहिए सर, साढ़े तीन लाख। तो इसका मतलब इसकी वैल्यूएशन निकल के आ जाएगी शेयर्स की अब साढ़े तेरह लाख। सेम सर एसेट सब नाइन ट्वेंटी थोड़ी रहेगा, कैश भी तो आ जाएगा, तो ऐड कर देंगे नोशनल।
कॉल कितने रुपए? साढ़े तीन लाख, दोनों का इकट्ठा ही ले लिया तो कितने हो जाएंगे ये? बाईस लाख सत्तर हजार। समझ रहे हो? अब वैल्यूएशन कर लो शेयर की, अब वैल्यूएशन कर लो शेयर की। कैसे करोगे सर आप? वैल्यू पर शेयर रुपीस के टर्म्स में, तो बाईस लाख सत्तर हजार डिवाइडेड बाय तेरह लाख पचास हजार, बताइए क्या आ गया? बाईस लाख, अरे वन पॉइंट सिक्स एट। अगर ऐसा हुआ तो मेरे शेयर्स का प्राइस वन पॉइंट सिक्स एट आएगा, एक रुपए की वैल्यू। तो हमें नंबर वन जानना है कि भैया बीस रुपए वाला शेयर है तो उसका वैल्यू क्या होगा, वन पॉइंट सिक्स एट कर दोगे तो कितने आ जाएंगे, कितने आ गए? Twenty into one point six eight, thirty three point six. Number दो, आपका अगेन बीस रुपए का शेयर था और वन पॉइंट सिक्स एट था, लेकिन मजे की बात है ये तो हमने अजम्पशन लिया है कि मिल जाएगा, लेकिन एक्चुअली में यहां बारह रुपए तो नहीं मिले, तो माइनस कर देंगे, दैट इज बारह, थर्टी सिक्स, थ्री पॉइंट सिक्स में से माइनस बारह, थर्टी थ्री पॉइंट सिक्स माइनस बारह, इक्कीस रुपए साठ पैसे। थर्ड पॉइंट में दस रुपए का शेयर है, one point six eight, that is आपका आ जाएगा सोलह रुपए आठ पैसे। फोर्थ पॉइंट में फिर से सोलह रुपए आठ पैसे आने हैं, जिसमें से पांच रुपए नहीं आए तो ग्यारह रुपए। ये हमारा कुछ दूसरा आ सकता है इस तरीके से। पहले यहां तक देखिए, मैंने दोनों टाइप करें, अभी आप कुछ भी मत करिए, सिर्फ कॉन्सेप्ट को देखिए। फिर जैसे जैसे एक बार आपको सब समझ में आ जाएगा ना कि ऐसी ऐसी कहानी है, तो इवन ये चैप्टर नहीं, एक ईपीएस के नाम से चैप्टर है, वो सारे चैप्टर एक ही बार में निपट जाएंगे, सभी में ये चीजें आने वाली है आगे चल के। वैल्यू ऑफ गुडविल हो, चाहे वैल्यू ऑफ शेयर्स हो, चाहे आपका value added in financial statement हो, बहुत सारे चैप्टर है। सर मैंने आज बैच ज्वाइन किया है कॉर्पोरेट का, जीरो हूं, बता दो कैसे करना है। कॉर्पोरेट में देखिए यहां तक क्लियर है आपको सारा? चलिए कर लेंगे आज, और फिर इस टॉपिक के फिर टेन ईयर के भी सवाल कर लेंगे। क्वेश्चन में क्या कहता है आप ध्यान दीजिए, पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं एक बार। क्वेश्चन में कहता है द फॉलोइंग, आपके पास डिटेल गिवन है, extract of books of M S Prospectus Limited, एक कंपनी है जिसका बुक्स दे रहा है, शेयर्स के नाइन परसेंट प्रेफरेंस शेयर है, ठीक है सर, और अलग अलग कैटेगरी के अलग अलग शेयर्स दे रखे हैं। इसके पास रिजर्व एंड सरप्लस है, जनरल रिजर्व है एंड प्रॉफिट एंड लॉस है। On the fair valuation of assets company they have, कहता है जो भी ऑल एसेट्स, देखिए ध्यान दीजिएगा यहां क्या कहता है, on the fair valuation of all assets of company it's found that they have the appreciation seventy five thousand. यानी कंपनी के जितने भी एसेट्स थे ना, सभी एसेट्स के अंदर मिला के अप्री, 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 अप्रिसिएशन कितने का हुआ हमारा seventy five thousand. The article of association provide that in case of liquidation, in case of liquidation preference share holder have further claim, यानी अगर कंपनी बंद होता है तो preference share holder further claim करेगा, और फर्दर क्लेम कितना करेगा, इसे बंद करके आओ आया करो, जो भी आएगा इसे बंद करके आया करो, तो लिक्विडेशन क्लेम करेगा। समझ रहे हो बात को आप? मैं क्वेश्चन दोबारा रिपीट कर दूं भैया, हमारे पास प्रेफरेंस शेयर है और इक्विटी शेयर है, रिजर्व एंड सरप्लस और ये है। कहता है हमारे जितने भी एसेट्स थे, ध्यान देना, जितने भी एसेट्स थे उसका पिछहत्तर हजार बढ़ जाएगा। लेकिन आप नोटिस करो पूरे सवाल में कहीं भी एसेट्स की बात नहीं कर रहा, ठीक है। आगे कहता है टेन परसेंट ऑफ सरप्लस एसेट्स, यानी प्रेफरेंस शेयर होल्डर बोलता है भैया मेरा जो क्लेम है ना यहाँ पे तीन लाख, वो तो मैंने लेना ही लेना है, उसको मैं छोड़ूंगा नहीं, लेकिन मुझे थोड़ा सा एक्स्ट्रा क्लेम चाहिए। कितना एक्स्ट्रा क्लेम चाहिए? जितना भी एसेट्स होगा ना सरप्लस टेन परसेंट। तो हमें समझना होगा सरप्लस ऑफ एसेट्स होता क्या है और इसका क्लेम कैसे डिसाइड होगा। Ascertain the value of each preference and equity share, हमें बताना है value of each preference share का कितना होगा एंड इक्विटी शेयर का कितना होगा, assuming liquidation, ignore expense of winding up, कुछ है नहीं। तो सबसे पहले हमें एसेट्स फाइंड कर लेना चाहिए। तो total assets, sir total assets कितने होंगे? अगर हम टोटल एसेट्स की बात करें तो आपको पता होना चाहिए कि जो बैलेंस शीट बनता है हमारा, आप ध्यान से नोटिस करिएगा, बैलेंस शीट में अगर आपको लाइबिलिटी का टोटल पता चल जाता है तो आपको अच्छे से पता है कि सर हमें एसेट्स का भी टोटल निकाल पाएंगे। फिर सिंपल सा कॉन्सेप्ट, अगर लाइबिलिटी का टोटल पता है तो आप किसका भी निकाल पाओगे। और मेरे क्वेश्चन में देखो तो लाइबिलिटी की सारी बातें बता दी आप, यानी इट मींस हमें लाइबिलिटी का साइड पता है, तो वही अगर लाइबिलिटी को मैं टोटल कर दूं तो वही किसका बन जाएगा हमारा, एसेट्स का बन जाएगा, है ना। तो मैं फटाफट से लाइबिलिटी का टोटल कर लेता हूं, जिसमें कि हमारा है प्रेफरेंस शेयर कैपिटल।
दैट इज कितने परसेंट है प्रेफरेंस शेयर कैपिटल? चलिए सर, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल जो है वो हमारा तीन लाख का है। इसके बाद इक्विटी शेयर कैपिटल के डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी है। नंबर वन, हजार इक्विटी शेयर है कि नहीं, और हजार इक्विटी शेयर सौ रुपए का एक, लेकिन यहां पे कॉल्ड अप जो था वो कितने कॉल्ड अप है, यहां पे कॉल्ड अप जो है पचास है। तो हजार equity share at the rate hundred each and called up that is पचास, तो आपको अमाउंट दिख रहा होगा सर दैट इज पचास हजार। दूसरा कैटेगरी इक्विटी का है हमारा एक हजार इक्विटी इनटू में हंड्रेड, सॉरी हंड्रेड रुपीज ईच है at the rate hundred each, but यहां पे भी अगेन कॉल्ड अप कितना है, ओनली ट्वेंटी फाइव, ओनली यहां पे पचास था, यहां ट्वेंटी फाइव, तो दैट इज ये कितने आ जाएंगे। और एक और कैटेगरी है sir C category. C category में क्या कहता है सर, यानी तीसरी हजार at the rate hundred each और that is fully called up, तो फुल्ली का मतलब सर सौ रुपए ही होगा, दैट इज आपका एक लाख। उसके बाद सर रिजर्व, रिजर्व की बात करें तो जनरल रिजर्व है और इसमें प्लस कर देते हैं प्रॉफिट एंड लॉस, मैं इकट्ठा कर देता हूं, स्पेस बचाऊंगा मैं थोड़ा सा, प्रॉफिट, तो ये टोटल कितना आ जाएगा दो लाख पचास हजार। अगर हम इसकी टोटल, टोटल कर दें तो दैट इज हमारा एसेट्स आ जाएगा, ये क्या आ जाएगा एसेट्स, तो टोटल क्या आएगा सात लाख। <coughs> पहले यहां तक देखिए टोटल एसेट्स निकालने का तरीका। टोटल एसेट्स आ गया तो हमें चाहिए क्या, एसेट्स में से हम प्रेफरेंस शेयर को माइनस कर देंगे और अगर कोई वैल्यू में एप्रिसिएशन लगाए तो वो प्लस कर देंगे, वही काम करते हैं। तो अगर वैल्यू में एप्रिसिएशन की बात करें तो सवाल में कहता है कि सर ये एप्रिशिएट भी होगा। मैंने कहा कितना एप्रिशिएट होगा वैल्यू में, कहता है जितने एसेट्स है सबको मिला के पिछहत्तर। तो भैया ये मैं यहां पे टोटल एसेट्स लिख दूं तो कोई बुराई नहीं है, टोटल एसेट्स भी यही होने वाला है। इसमें सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज इंक्रीमेंट लगा दे तो हमारे पास जो वैल्यू आएगा वो कितना आ जाएगा, आठ लाख रुपए, हाँ कि नहीं। अब इसमें से हमें क्या निकालना है, लेस कर देंगे क्या सर हम preference share capital, that is कितने का है, तीन लाख का। हमारा बचा कितना? पाँच लाख का। इसमें से भी आप माइनस कर देंगे सर इक्विटी, क्योंकि ये जो पैसा बचा है ये इक्विटी वालों का है सारा, तो इसमें से भी हम लेस कर देंगे क्या सर? इक्विटी शेयर कैपिटल। ध्यान रखिएगा जो एक बात बोली है इसने कि ten percent of surplus, surplus निकालना सिखा रहा हूँ मैं। तो इक्विटी शेयर का टोटलिटी में देखोगे तो इक्विटी शेयर हमारा इन सभी को टोटल कर दें तो इक्विटी बन जाएगा। दैट इज कितना आएगा? एक लाख पिछहत्तर हजार, है ना। तो एक लाख पिछहत्तर हजार, तो इसको माइनस कर दें तो अब पैसा बच गया हमारा तीन लाख पच्चीस हजार। मतलब हमारा जो एसेट्स होता है उसमें से प्रेफरेंस निकाल दो, उसमें से इक्विटी निकाल दो, सब निकाल दो, फिर जो पैसा बचता है that is a surplus assets. उसको क्या बोलेंगे हम? उसने बोला क्लेम किसका लेगा? सरप्लस एसेट्स का टेन परसेंट। तो सरप्लस एसेट्स क्या है हमारे यहाँ पे? तीन लाख पच्चीस हजार, इसका टेन परसेंट लेंगे तो टेन परसेंट अगर इसका क्लेम आएगा तो दैट इज हमारा कितना आएगा? बत्तीस पांच सौ। यहां तक समझ में आया? ये तो हमने एक स्टेटमेंट फॉर्मेट में ये काम सारा का सारा कंप्लीट कर लिया। बताइए यहां तक कोई दिक्कत? क्लियर है? तो अभी हमने सारा का सारा क्लेम निकाला, यानी ओवरऑल हम देखें तो सर यहां पे तो क्लेम दो हो गया प्रेफरेंस शेयर होल्डर का, एक ये हो गया और एक ये हो गया। क्वेश्चन कहता है ascertain the each preference share and equity share assuming a liquidation, a shares assuming a liquidation ignore expense. मतलब हमें वैल्यू ऑफ शेयर्स निकालना है, सरप्लस निकालना है, फ्यूचर के अंदर हमें पैसे जो भी है लिक्विडेशन करने के लिए कहता है ascertain the value of each preference and equity share. एक प्रेफरेंस शेयर की वैल्यू बता दो, इक्विटी प्रेफरेंस शेयर की तो यही रहेगी जो कि रहने वाली है, और इक्विटी शेयर का भी बता दो, इग्नोर कर देना एक्सपेंस। अब यहाँ पे सीधी सी बात है, सबसे पहले तो हम इक्विटी का, हमने अभी तक इक्विटी का तो सीखा हुआ है, तो हम इक्विटी का वैल्यू निकाल सकते हैं इसीलिए। सर इक्विटी के वैल्यू निकालने के लिए क्या होता है सर? सर होता है हमारा एसेट, या मैं बोल दूँ नेट एसेट्स, तो उसमें कोई बुराई नहीं है। पहले लिख लेते हैं नेट एसेट्स। तो मेरे सवाल को देख के बताइए नेट एसेट्स कितने का आ रहा है। तो सर नेट एसेट्स आ रहा है हमारा वैल्यूएशन ऐड करके, प्रेफरेंस शेयर को ऐड करके, दैट इज पांच लाख। नेट एसेट्स कितने का था हमारा? और इसके अंदर मैंने बोला था आप अगर फ्यूचर में वैल्यू कॉल करते हो तो इसके अंदर नोशनल कॉल ऐड कर दो। अगर मैं आपसे बोलूं नोशनल कॉल कितना है, तो भाई साहब नोशनल कॉल अगर देखा जाए तो इससे हम कितना और मांगेंगे, पचास हजार मांग लेंगे, क्योंकि पचास दे चुका है तो पचास मांग लेंगे। इससे कितना मांगेंगे हम, एक हजार इंटू में सेवेंटी फाइव, इससे कितना मांग लेंगे हम, पिछहत्तर हजार। पिछहत्तर यानी एक लाख पच्चीस हजार। मैंने करके नहीं दिखाया लेकिन क्लियर है हर बच्चे को, एक लाख पच्चीस हजार नोशनल कॉल होगा यहाँ पे। तो नोशनल कॉल लास्ट क्लास में हमने डिस्कस कर रखा है इसको, तो एक लाख पच्चीस हजार। टोटल एसेट्स हमारा कितने का हो गया, छह पच्चीस का, लेकिन इसमें से एक क्लेम जो आया क्लेम माइनस कर देना है, ठीक है ना। या मैं थोड़ा सा और इसको क्लेम माइनस कर देंगे, या मैं थोड़ा सा इसको ना और एलिबरेट कर देता हूं कि भाई साहब <clears throat> इधर कर लेते हैं, माइनस कर देते हैं, एक और क्लेम है, या मैं और थोड़ा सा अच्छे से, चलो टाइम जाएगा नहीं खाली, मैं एसेट्स ना ये वाला पिक कर रहा हूं, ठीक है, ये आठ लाख, ठीक है, यहां से चलेंगे हम। तो नेट एसेट्स है ना आठ लाख, आठ लाख में से माइनस क्या करोगे sir, preference share capital minus क्या कर दोगे, प्रेफरेंस शेयर होल्डर का क्लेम, तो तीन लाख रुपए था और क्लेम कितना था बत्तीस पांच सौ, यहां निकाला था ना टेन, बत्तीस पांच सौ। अब हमारे पास ये आ गया नेट और ऐड कर देंगे नोशनल रेंट, तो कितने आ गए हमारे ये चार लाख, बताओ चार अड़सठ कितने आ जाएंगे, आठ लाख माइनस तीन लाख बत्तीस पांच सौ, चार लाख सड़सठ हजार, ठीक है, और उसमें प्लस कर देंगे one twenty five, that is आ गया five ninety two five hundred. यहां तक समझ में आया, फाइव नाइंटी टू फाइव हंड्रेड। ये क्या है सर, ये हमारा वैल्यू एसेट्स है। अब वैल्यू ऑफ शेयर्स कैसे निकालते हैं, फॉर्मूला क्या कहता है, valuation of shares is equal to net assets value divided by number of shares कर देते हैं। तो हमारा क्या आएगा, five nine two five double zero divided by number of shares की बात करें तो हजार ये है, हजार ये है, हजार ये है, दैट इज कितने हो गए तीन हजार डिवाइडेड बाय तीन हजार, तो ये आ गया one ninety seven point five value आ गया। अब हमें आंसर निकाल पाएंगे। नंबर वन, पहले का आंसर one ninety seven point five, जिसमें से पचास रुपए पेड अप नहीं था तो पचास माइनस कर देते हैं हम, माइनस फिफ्टी, यही सीखा था ना, one forty seven point five, ठीक है ना, यही सीखा था। दूसरे वाले का <coughs> जो कि आपका आ गया वन फोर्टी सेवन, ये ठीक है। दूसरे वाले का अगर देखें तो हमारा पच्चीस रुपए कॉल्ड अप है, तो कितना नहीं पेमेंट किया, पिछहत्तर। तो दूसरे का निकालने के लिए क्या करेंगे हम, वन नाइंटी सेवन पॉइंट फाइव है जिसमें से पिछहत्तर माइनस कर दोगे, दैट इज कितने आ जाएंगे, पॉइंट फाइव माइनस एक सौ बाईस। और ये सारे क्वेश्चन मैं वो करा रहा हूं जो एग्जाम में आए हुए हैं। पॉइंट नंबर थ्री, 197.5, इसमें से सारा फुल्ली पेड अप था तो 197.5 आ गया। ये हमारा शेयर्स के जो तीन टाइप थे उसके आ गए।
तो ये देखिए आपका <coughs> तीनों के आंसर आ गए। अगला कहता है भैया प्रेफरेंस शेयर का भी निकालो। तो प्रेफरेंस शेयर होल्डर का अगर देखा जाए तो मैं यही निकाल देता हूं। प्रेफरेंस शेयर का अगर देखा जाए तो टोटल प्रेफरेंस शेयर की वैल्यू कितनी है सर? टोटल प्रेफरेंस शेयर की वैल्यू है तीन लाख बत्तीस हजार पांच सौ, तीन लाख बत्तीस हजार पांच सौ, नहीं एक मिनट, तीन लाख का हमारा नॉर्मल शेयर था, तीन लाख का मतलब सौ रुपए वाला, दैट इज तीन हजार होंगे ना, सौ वाला है तीन हजार। हमारा प्रेफरेंस शेयर नंबर है ये। अब वैल्यू की बात करें तो वैल्यू क्या आएगा सर? तीन बत्तीस, तीन लाख तो नॉर्मल शेयर था, प्लस उसने क्लेम भी कर लिया था, क्लेम कितना किया था बत्तीस पांच सौ, क्लेम कितना कर लिया था बत्तीस पांच सौ। तो बत्तीस पांच सौ को अगर हम क्लेम कर ले तो कितना बनता है हमारा? तीन लाख बत्तीस हजार पांच सौ बनता है। इसको किससे डिवाइड कर दें हम? तीन लाख बत्तीस हजार पांच सौ को डिवाइड कर दो आप किससे? तीन हजार से, यही होगा ना, तीन लाख बत्तीस पांच सौ डिवाइडेड बाय तीन हजार। तो रेट क्या आ गया हमारा? एक सौ दस point eight three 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 something आ जाएगा। चेक करो आप। यानी प्रेफरेंस शेयर का वैल्यूएशन निकालना बड़ा आसान है। जो प्रेफरेंस शेयर होल्डर का अमाउंट है टोटल कर लीजिए, उसको नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड कर दीजिए, एक शेयर का क्या आ जाएगा, वैल्यू आ जाएगा। तो टोटल पहले ये बताओ प्रेफरेंस शेयर होल्डर को इतने मिलने थे, ये आपको समझ में आया कैसे? तीन लाख तो नॉर्मल था, बाद में दस परसेंट सरप्लस का क्लेम भी हुआ, तो टोटल कितने हो गए? तीन लाख बत्तीस हजार पांच सौ। नंबर ऑफ शेयर्स कितने थे? तीन हजार। मैंने तीन हजार से इसको डिवाइड कर दिया, मैंने डिवाइड करके नहीं दिखाया, यहां दिखा देता हूं। तीन लाख बत्तीस हजार पांच सौ डिवाइडेड बाय तीन हजार, तो ये नंबर निकल के आ गया। ठीक है, क्लियर है? तो इस टाइप के क्वेश्चन ना दस नंबर में, पंद्रह नंबर में आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो आज हम काफी सारे क्वेश्चंस करेंगे। पहले बताइए यहां तक कोई डाउट? जितने बच्चे लाइव है सर, कंपनी लॉ की रिकॉर्डेड लेक्चर आपको कल सुबह तक अपलोड होकर मिल जाएगी। सर मेरा ट्वेल्थ का लॉ का टेस्ट है, है? मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दूंगा कि प्रोस्पेक्टस में से क्या आएगा, ठीक है ना, कि ये क्वेश्चंस करके जाइए, इसमें से पूछा जाएगा आपका। चलिए <coughs> चलें आगे, देखिए <coughs> हम निकाल रहे हैं valuation of shares, ध्यान दीजिएगा सारी बातें यहीं पे छुपी है इसी वाले पॉइंट में। हम निकाल रहे हैं value of shares. Sir valuation of shares निकालने के कितने टाइप हैं? सर वैसे तीन टाइप से पूछा जाता है, चलो मैं तीनों टाइप ही ले लेता हूं। सर कितने? तीन टाइप। <coughs> एक तो नेट एसेट्स, एक अर्निंग मेथड, एक कैपिटलाइज मेथड। और सर अर्निंग मेथड और कैपिटलाइज मेथड का हमेशा आंसर इक्वल आएगा, मतलब एक ही जैसा आता है, कभी चेंज नहीं होगा। और जो हमारा ये मेथड है नेट एसेट्स मेथड, इसका हमेशा डिफर आएगा, इसका दोनों का अलग अलग। ऐसा नहीं कि valuation of shares में किसी भी मेथड से निकालिएगा तो आपका आंसर सेम आएगा, कभी नहीं। इन दोनों से तो ऑलवेज सेम आएगा, लेकिन इससे हमेशा अलग आ जाएगा और बाय कोइंसिडेंस सेम आ भी सकता है, ठीक है ना। सर इसको निकालने के लिए आपने क्या सीखा? सर इसको निकालने के लिए आपने सीखा सर हम निकाल लेंगे नेट एसेट्स का वैल्यू और उसको हमने डिवाइड कर दिया था नंबर ऑफ, जो कि हम आगे पिछले चार सवालों में यही सीखते आए हैं। सर अर्निंग मेथड को हम डिविडेंड यील्ड मेथड भी बोलते हैं। और कई बार सवाल आपको बोलेगा नहीं कौन सा मेथड लगेगा, तो सबसे पहले इस मेथड को अप्लाई जब कर सकते हैं जब आपको रेट दे रखा हो, रेट ऑफ डिविडेंड दे रखा हो, रिस्क रेट दे रखा हो, पहले से गिवन हो, तभी ये मेथड अप्लाई होगा, अदरवाइज नहीं होगा। सर कैसे करेंगे इसका मेथड का हम अप्लाई और क्या आंसर कैसे निकलेगा? देखिए सबसे पहले आपको लेना पड़ेगा यहां प्रॉफिट <coughs> आफ्टर टैक्स, आ गया हमारा प्रॉफिट। इसमें से माइनस कर देंगे क्या हम, कोई भी अमाउंट अगर जनरल रिजर्व में ट्रांसफर हो रहा है तो less transfer to general reserve, इसमें से माइनस कर देंगे क्या सर, प्रेफरेंस डिविडेंड। क्या माइनस कर देंगे? प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड। जैसे पिछले वाले सवाल में आठ परसेंट था तो उसी तीन लाख पे आठ परसेंट चौबीस हजार रुपए होगा। अब जो वैल्यू आएगा ये आ जाएगा प्रॉफिट किसके लिए, फॉर इक्विटी शेयर कैपिटल के लिए। और अगर थोड़ा याद करो ना आप तो इस टाइप के ना पॉइंट जो हम निकाल रहे हैं ना, ये वाला पॉइंट, ये बिजनेस स्टडी में भी ना ट्वेल्थ में थोड़ा बहुत कराया जाता है, इतना नहीं होता, थोड़ा सा होता है।
समझे? तो हमारे पास प्रॉफिट होगा आफ्टर टैक्स, उसमें से क्या माइनस कर दो, अगर कोई जनरल रिजर्व में ट्रांसफर करना है तो कर दीजिए, बाकी प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड को ट्रांसफर कर दीजिए। अब जो पैसा बचा है वो सब किसको दे दो। तो यहाँ पे हम डिविडेंड का रेट अपना, ये रेट तो क्वेश्चंस गिवन होगा, एक रेट क्वेश्चन देगा आपको और एक रेट हम एक्चुअल निकालेंगे यहाँ से। सर एक्चुअल रेट कैसे निकलेगा, मैं इसको इधर लिख रहा हूँ, ठीक है ना, नीचे जगह नहीं है तो मैं इस साइड लेके आ रहा हूँ इसको, ठीक है। तो रेट कैसे निकलेगा सर, यानी profit for equity divided by, sir किससे डिवाइड करो, वैल्यू ऑफ इक्विटी इनटू में 100। यानी अगर हमारा यहाँ पे 50,000 आया और कैपिटल इक्विटी था हमारा 1 लाख का, तो 50,000 डिवाइडेड बाय 1 लाख इंटू 100, तो हमें एक परसेंटेज पता चलेगा जो रेट होगा। ये रेट कौन सा होगा जो हमने फाइंड किया है, ये रेट कौन सा होगा जो हमने, ये रेट हम ऑलवेज फाइंड करेंगे, ठीक है ना। ये हमने क्या किया है सर, फाइंड किया। तो सबसे पहले डिविडेंड यील्ड मेथड या अर्निंग मेथड की पहचान बताऊँ तो आपको रेट एक पुराना गिवन होगा और एक रेट आपने फाइंड करना होगा। फाइंड करने के लिए पहले ये सिचुएशन पे जाना होगा, फिर आप रेट फाइंड कर पाओगे। जैसे ही रेट फाइंड करोगे तो वैल्यू पर शेयर क्या होगा, वैल्यू पर शेयर जो रेट आपने फाइंड किया है, तो ये रेट क्या है, actual rate, rate of capital बोल लो, एक्चुअल रेट बोल लो, divided by rate of dividend into 100। जो ये आएगा ना वो आएगा हमारा वैल्यू पर शेयर्स, ठीक है ना। अब याद रखना कि अगर ये रेट सवाल में 10 है और हमारा रेट 9 आया है तो पहले से रेट ज्यादा है और हमारा रेट क्या आया है तो वैल्यू कम ही होगा। अगर इट, इस रेट से हमारा रेट ज्यादा आएगा तो वैल्यू बढ़ जाएगा। वैसे कभी भी क्वेश्चन पूछेगा नहीं वैल्यू घटेगा या फिर बढ़ेगा। समझ में आई बात आपको? ये था इस मेथड की कहानी। तीसरा मेथड क्या कहेगा, ती-, पहले हम इस वाले मेथड का एक सवाल कर लेते हैं, फिर क्लियरिटी मिल जाएगा। हम दोनों मेथड के मिक्स करके सवाल कर लेते हैं, एक ही सवाल होगा उसको इस मेथड से भी करके देख लेंगे और इस मेथड से भी करके देख लेंगे। दैट इज आपके सामने क्वेश्चन नंबर है 5, क्वेश्चन नंबर 5। <coughs> और ये सारे क्वेश्चंस जो मैं करा रहा हूं ना, आपकी किताब के क्वेश्चंस करा रहा हूं फिलहाल प्रैक्टिस के लिए। मैंने कहा था भाई टेन ईयर के अंदर तो मैं सवाल डालूंगा ही डालूंगा, और प्लस आपके किताब जो कि मैंने बोला था जे आर मोंगा फॉलो कर सकते हो, कोई और अलग अलग किताबों के मैं क्वेश्चंस करा रहा हूं। जैसे ये सारे क्वेश्चन जो करा रहा हूं ये पास्ट ईयर एग्जाम में कभी ना कभी आए हुए हैं और जे आर मोंगा के बुक में भी मिल जाएगा। टेन ईयर के अंदर भी कुछ एक सवाल आपको बीच में मिल जाएंगे इसमें, ठीक है ना। चलिए <coughs> सवाल में क्या कहता है, the following particular realisation sorry relation of to X limited, related to X limited है, शेयर कैपिटल दे रखा है forty five hundred, eight percent preference share capital, सौ रुपए का एक है, फोर्टी फाइव हंड्रेड, यानी अगर मैं प्रेफरेंस शेयर का अमाउंट बताऊं ये आ जाएगा। पचास हजार इक्विटी शेयर दस रुपए का एक है, अगर अमाउंट बताऊं तो इसका क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा। एक्सटर्नल लाइबिलिटी है कोई, रिजर्व एंड सरप्लस दे रखा है और दे रखा है average expected profit after tax, profit भी दे रखा है आपको, अर्न कैपेसिटी आपका एक लाख पांच हजार रुपए है। The normal profit market equity fully paid up, the same type of company दस परसेंट का रेट है जो कि अदर है। The ten percent profit transfer general reserve है। तो आप यहां से कहानी देख रहे होगे कि ये आपके दूसरे मेथड में काम आने वाली चीज है जो भी हमने देखा है, और इससे ऊपर वाली कहानी कुछ है। कैलकुलेट इंट्रिंसिक वैल्यू, तो जो हम शेयर्स नेट एसेट्स निकालते हैं ना उसी को क्या बोलते हैं, intrinsic value share per equity share and value per equity share according with dividend yield basis. Dividend yield basis कौन सा, जो अभी सीखा है। Assume that total assets worth चार हजार रुपए फिक्टिशियस। फिक्टिशियस का मतलब जो भी आपका टोटल एसेट्स आएगा उसमें चार हजार वाले एसेट्स नकली एसेट्स है, फेक एसेट्स है, उसको हटा दीजिए। तो सबसे पहले बड़ा चैलेंज क्या है, हमें एसेट्स निकालना पड़ेगा। और अगेन एसेट्स निकालने के लिए आपको एसेट्स तो दे ही नहीं रही है। तो आपको मैंने पिछले क्वेश्चन में बताया कि टोटल लाइबिलिटी क्या बन जाएगा हमारा, एसेट्स बन जाएगा। आप ध्यान से देखेंगे लाइबिलिटी का प्रॉपर डेटा गिवन है आपको। तो हम क्या करेंगे, टोटल एसेट्स फाइंड कर लेते हैं। टोटल एसेट्स फाइंड करने के लिए हम लाइबिलिटी से सहारा लेंगे, लाइबिलिटी की हेल्प लेंगे। चलिए सर, सर लाइबिलिटी की हेल्प लेके कैसे करेंगे अभी देखा था। सबसे पहले दे रखा है preference share eight percent preference share capital, थोड़ा शॉर्ट में यूज कर रहा हूं, आपने पूरा करना है।
उसके बाद इक्विटी शेयर कैपिटल कितने का आएगा बताओ, 5 लाख। उसके बाद एक्सटर्नल लाइबिलिटी, ये भी लाइबिलिटी का हिस्सा है, दैट इज कितने आ जाएंगे। और रिजर्व एंड सरप्लस, ये भी लाइबिलिटी का हिस्सा है, दैट इज, अगर इन सभी को ऐड कर दिया जाए तो टोटल एसेट्स आ जाएगा। टोटल एसेट्स क्या बनता है हमारा, <coughs> फोर फिफ्टी, पांच लाख eighty five thousand, sorry four fifty, पांच lakh eighty five thousand plus fifty thousand, दस लाख। किसी को इसमें दिक्कत? इसे क्या मैं बोल सकता हूं, दैट इज हमारा टोटल एसेट्स है ये, और स्लैश लाइबिलिटी भी कर देता हूं, मतलब यही दोनों चीजें होने वाली है। तो एक तो सबसे पहले एसेट्स मेथड से आपको निकालना है। एसेट्स मेथड में बोला कि भैया जो टोटल एसेट्स है ना उसमें एक फिक्टिशियस एसेट्स भी था, तो उस फिक्टिशियस एसेट्स को क्या किया जाए, माइनस कर दिया जाए। तो लेस आपका फिक्टिशियस एसेट्स कितना है, दैट इज आपका, ठीक है। अब फिक्टिशियस एसेट्स के अब बाद बात करें तो हमें जब हम एसेट्स मेथड फॉलो करते हैं तो इसमें से हमें एक और माइनस कर देना पड़ता है प्रेफरेंस शेयर होल्डर का क्लेम। तो लेस कर देते हैं प्रेफरेंस शेयर होल्डर का क्या क्लेम। तो प्रेफरेंस शेयर होल्डर कितना मांग सकता है, ओनली 450 ही मांग सकता है हमसे। तो अब आ जाएगा हमारा assets for equity, assets for equity share capital के लिए। तो sir assets for equity share capital कितने आएंगे, तो माइनस फोर थाउजेंड, फोर ही है ना, हाँ, प्लस चार पचास, छह लाख इकतीस हजार, six thirty one. Value of shares क्या कहता है सर, वैल्यू ऑफ शेयर्स क्या कहता है, और ये भी एग्जाम में आया हुआ है कि net assets divided by number of shares. Sir net assets कितना है, 6 लाख, नंबर ऑफ शेयर्स बता दीजिए, ये आ गया हमारा। नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं, 50, पेड अप फुल्ली है, <coughs> चार पचास, पचपन, पैंतालीस, अर्न प्रॉफिट है, नॉर्मल एक्सपेक्टेड रेट दे रखा है हमें।
ये टोटल एक बार चेक कर लो, मेरे को टोटल में एरर लग रहा है, या तो आंसर में कोई एरर हो सकता है। पिचासी हजार, पाँच हजार है, पचास हजार है, ओहो, पचास इंटू में दस, पाँच, पैंतालीस सौ इंटू में सौ। एक बार टोटल वेरीफाई करना साथ के साथ, माइनस में चार हजार। Assume total out of assets fictitious, okay, और माइनस प्रेफरेंस शेयर होल्डर का क्लेम है चार पचास, और, और कुछ है क्या? ग्यारह पॉइंट सात इंटू में पचास, फाइव, एक मिनट, टेन पॉइंट नाइन टू, ये पाँच छियालीस। क्वेश्चन में और कुछ मिसिंग तो नहीं रह गया? <coughs> चलिए अभी आंसर को देख लेंगे। ये हमारा क्या आ रहा है, छः इकतीस प्लस पचास हजार, ये आ रहा है twelve point six two, twelve point six two. Answer हालांकि यहाँ पे दे रखा है टेन पॉइंट नाइन टू, देख लेते हैं इसमें कोई चीज मिसिंग तो नहीं रह गई, या क्वेश्चंस मैंने पहले लिया था इसमें कट करके लिया, चलो देख लेंगे अभी, कोई दिक्कत नहीं। आपको यहाँ तक समझ में आया, ऐसा चीज में है नहीं कुछ आगे करने वाला, ठीक है। अब दूसरा है dividend yield method. Sir dividend yield निकालना चाहते हो तो पहले तो ये जाओ, रेट आपको सवाल में दे रखा है क्या सर? बिल्कुल सवाल में दे रखा है, कितने परसेंट है? दस परसेंट। कंपनी जो नॉर्मल अर्न कितना कर रहा है? टेन परसेंट रेट दे रखा है, और टेन परसेंट हमें जनरल रिजर्व में भी ट्रांसफर करना है। किसका टेन परसेंट ट्रांसफर करना है हमें? प्रॉफिट का। समझ में आ रहा है यहां तक? और आगे हमें प्रॉफिट भी दे रखा है आफ्टर टैक्स एक लाख पांच हजार। तो सबसे पहले हम क्या करने वाले हैं, हम इस तरीके से प्रॉफिट फॉर इक्विटी निकाल लेंगे, फिर हम यहां से रेट निकाल लेंगे, अपने वाला जो फाइंड किया है और जो पुराना रेट दे रखा है नॉर्मल रेट, वो डिवाइड करके इजीली निकाल सकते हैं। तो आ जाइए अगले सवाल। सबसे पहले प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कितने का, एक लाख माइनस क्या कर दें सर, माइनस कर देते हैं इसमें से हम प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड माइनस कर देंगे transfer to general reserve. Sir preference share का डिविडेंड कितना है, प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड कितने परसेंट था, कितने रुपए था आपका प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड आठ परसेंट, तो साढ़े चार लाख रुपए का आठ परसेंट निकालिए, कितने आएंगे, छत्तीस। तो ये आ गया हमारा छत्तीस, और टेन परसेंट प्रॉफिट का टेन परसेंट ही है ना, तो दस हजार पांच सौ ये माइनस कर देंगे, हमारे पास एक प्रॉफिट फॉर इक्विटी आ जाएगा, profit for equity share capital आ जाएगा एक लाख पांच हजार माइनस छत्तीस हजार माइनस दस पांच सौ, दस पांच सौ, फिफ्टी एट फाइव हंड्रेड। अब रेट ऑफ डिविडेंड निकाल लेंगे, क्या होगा इक्विटी शेयर के लिए प्रॉफिट, इक्विटी शेयर के लिए जो प्रॉफिट है divided by value of equity, तो दैट इज फिफ्टी एट फाइव हंड्रेड, और वैल्यू ऑफ इक्विटी कितना था पांच लाख, याद हो सवाल में तो, डिवाइडेड बाय पांच लाख, इलेवन पॉइंट सेवन आ गया ये, ये क्या आ गया हमारा इलेवन पॉइंट सेवन। और हमें नॉर्मल रेट दे रखा था, रेट कितना दे रखा था दस परसेंट। फॉर्मूला क्या कहता है, फॉर्मूला कहता है आपका जो आपका डिविडेंड रेट है जो निकाला है डिवाइडेड बाय नॉर्मल रेट कर देते हैं। आप यहां पे अपने वर्ड में यूज कर सकते हैं। तो निकाला इलेवन पॉइंट सेवन है डिवाइडेड बाय दस इंटू में, तो ये आ गया एक सौ सत्रह। हंड्रेड नहीं, दस का शेयर है, मैं यहां हंड्रेड नहीं आता, यहां पे क्या आता है पेड अप वैल्यू। यहां क्या आता है सर पेड अप वैल्यू, हंड्रेड मैंने गलत लिख दिया, यहां आएगा पेड अप वैल्यू, जितना पेड अप होगा। तो दस रुपए था, दैट इज इलेवन पॉइंट सेवन, क्या आ गया हमारा इलेवन पॉइंट सेवन। यहां तक देखिए, <coughs> यहां तक देखिए आप, मैं इस ट्वेल्व पॉइंट सिक्स टू में एक बार देख लेता हूं, कोई कुछ मिसिंग तो नहीं रह गया। फंडामेंटल क्वेश्चन नंबर है फाइव। हम्म fifty eight one one seven into hundred मैंने लगाना भूल जाता हूँ, बार बार मैं हंड्रेड लगाना भूल जाता हूँ, कोई बात नहीं, ठीक है। पीछे फॉर्मूले में तो लगा दिया था शायद, यहां लगा दिया ना हंड्रेड, नंबर ऑफ शेयर्स, हाँ तो वो वही है। <coughs> फाइव क्वेश्चन। अरे भाई ये आंसर ठीक था, एक पॉइंट मिसिंग कर दिया था, मैं दोबारा उसको रिपीट कर देता हूं। क्या मिसिंग करा था बताओ, आपने प्रैक्टिस नहीं की। चलो स्टार्टिंग में लेके चलो। क्या कहता है, लाइबिलिटी भी तो माइनस करना है मार्केट वैल्यू, और इस वाले सवाल में आपका लाइबिलिटी भी था ना एक्सटर्नल, ये भी माइनस करना पड़ेगा, दैट इज 85 माइनस करिए कितने, पांच छियालीस, बस यहां पे ये कर देंगे, ठीक है, वो कोई दिक्कत नहीं। डिवाइडेड बाय 10.92, ठीक है, बिल्कुल एक्यूरेट है, कोई दिक्कत यहां तक किसी बच्चे को कोई दिक्कत है बताओ, क्लियर है? एक मेथड और सीखना है, कौन से वाला, कैपिटल एसेट्स मेथड। चलिए पहले एक और सवाल देख लेते हैं। <coughs> सवाल नंबर एक सात चलिए। एक और क्वेश्चन है, देखते हैं क्या डिमांड है। कहता है from the following information calculate value of equity shares. ठीक है sir, the paid up share capital of the company, paid up share capital of the company thousand share आपका है थाउजेंड। इसके बाद आगे देखें पंद्रह परसेंट प्रेफरेंस शेयर है हंड्रेड रुपीज का एक, और आगे कहता है बीस हजार, मैं थोड़ा सा करेक्ट करूं तो हजार आपके प्रेफरेंस शेयर है पंद्रह परसेंट वाला, जिसकी एक की कीमत कितनी है सौ, तो मैं यहां लिख लेता हूं सर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल पंद्रह परसेंट वाले हैं हजार और एक की वैल्यू सौ, दैट इज आपका एक लाख। ठीक है, मैं लिखता भी जा रहा हूं। इसके बाद आगे देखो, आगे क्या कहता है, बीस हजार इक्विटी शेयर दस रुपए वाला है, तो सर इक्विटी शेयर कैपिटल भी है बीस हजार है और दस वाला दैट इज दो लाख रुपए का। आगे कहता है the average annual profit after providing depreciation and taxation amount seventy five thousand, यानी प्रॉफिट दे रहा है आपको ये प्रॉफिट आफ्टर क्या दे रहा है टैक्स, कितने रुपए का दे रहा है seventy five. It consider necessary transfer इतने करने, नेसेसरी ट्रांसफर इतने मतलब दस हजार रुपए रिजर्व में ट्रांसफर कर देना है। The general reserve before declaring dividend, ठीक है सर, डिविडेंड डिक्लेयर करने से पहले भेजना है। The normal rate expected in investor का है कि normal rate expected by the investor on equity share from the type of business carry ten percent का हमारा रेट ऑफ रिटर्न होता है नॉर्मली।
तो आप सवाल को कहीं भी क्वेश्चन में नहीं बोला कि कौन सा मेथड अप्लाई करना है, और ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है, तो आपको समझना पड़ेगा कौन सा मेथड यहाँ पे अप्रोप्रिएट है, लग सकता है। नेट एसेट्स मेथड तो लग ही नहीं सकता यहाँ, क्योंकि एसेट्स की लाइबिलिटी की भी पूरी जानकारी कहाँ है, सिर्फ इक्विटी और प्रेफरेंस दिया। डिविडेंड यील्ड मेथड लगेगा, क्योंकि मैंने क्या बोला था वहां पे आपको पहले से रेट ऑफ रिटर्न देगा, प्लस आपको प्रॉफिट भी दे रहा है, कुछ जनरल रिजर्व की भी बातें कर रहा है, तो सारी बातें कर रहा है, तो उसके अकॉर्डिंग निकाल लेते हैं। तो सर सबसे पहले हम तो प्रॉफिट निकाल लेते हैं फॉर इक्विटी शेयर। सबसे पहले प्रॉफिट निकाल लेते हैं फॉर इक्विटी शेयर। कैसे निकालोगे, अभी सीखा था हमने। सबसे पहले लिख लेते हैं profit, profit after tax. Sir amount कितने का होगा, दैट इज <coughs> 75। इसमें से क्या माइनस करेंगे, सबसे पहले जनरल रिजर्व, फर्क नहीं पड़ता, परसेंटेज तो इसी का निकालोगे, वैसे अमाउंट दे रखा है कोई फर्क ही नहीं है। फिर माइनस क्या कर दोगे, प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड। सर 15% प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड है और 1 लाख है, तो कितने आ जाएंगे, दैट इज आपका जो अर्निंग आ जाएगा यहां, या प्रॉफिट बोल लो फॉर इक्विटी, कितने आ जाएंगे फॉर इक्विटी बताओ, 50,000। अब हम डिविडेंड का रेट निकाल लेंगे। सर डिविडेंड का रेट कैसे निकलेगा सर? सर आप लिख लो अर्निंग और divided by value of into में 100। सर अर्निंग कितनी है, वैल्यू ऑफ इक्विटी कितनी दे रखी है आपको, 2 लाख है ना, इनटू में 100 तो कितने आते हैं, 40%। चेक करिए एक बार, 40% आ रहा है, हाँ 25 आ रहा है, 5 4 25, ठीक है। अब हमें एक अपना डिविडेंड रेट मिल गया, एक कौन सा रेट है हमारा, नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न, तो वैल्यू ऑफ शेयर क्या होगा, एक हमारा डिविडेंड रेट जो हमने फाइंड किया है divided by normal rate into में paid up capital. Sir dividend rate कितना है हमारा, 25 डिवाइडेड बाय क्वेश्चन में 10 इंटू में पेड अप कितने का था, 10, तो कितने आ गए ये 25 रुपए। यही सवाल में पूछा था आपको वैल्यू ऑफ शेयर्स निकालना था, और जो कि हमने निकाल दिया कितने, 25 रुपए। ठीक है, समझ में आया। चलिए <coughs> इस क्वेश्चन को मुझे दोबारा ही करना पड़ेगा। टैक्स रेट बारह परसेंट, नॉर्मल रेट पच्चीस percent, working note clearly show करा हुआ है। चल दोबारा क्वेश्चन हम क्लियर थोड़ा होगा, बैक से उठा लेते हैं। क्वेश्चन कौन सा किया था हमने अभी? सेवन, सेवन के बाद आ जाते हैं क्वेश्चन एट। टेन ईयर वाले सवाल ना मैं अभी दिखा भी दूंगा और सामने करके दिखा दूंगा और होमवर्क में भी दूंगा। आज इस चैप्टर का 99% खत्म ही कर लेंगे। एट, एट के बाद कहाँ जाएगा ये? इधर आएगा। सारे क्वेश्चंस ये एग्जाम में आए हुए हैं और ये चैप्टर मैं बोलूँ ना तो एग्जाम में पूछा भी जाएगा और बाकी कैश फ्लो और अदर जितने भी चैप्टर हैं ना आपकी किताब में उसका तो टेन परसेंट भी नहीं है ये। आप भी देख रहे हो कि सिंपल सा क्वेश्चन है, कुछ एक पॉइंट पूछता है और हम जवाब दे देते हैं। ठीक है, चलिए सवाल में क्या है, जब कभी भी आपको नॉर्मल रेट दे देगा ना तो समझ जाना कि आपसे वो डिविडेंड यील्ड वाला मेथड पूछने की कोशिश कर रहा है। यही हमारा था नॉर्मल। बाकी यहां पे नेट एसेट्स भी हो सकता है, तो मैं दोनों मेथड से करके दिखा दूंगा क्या आ रहा है। ठीक है, कहता है the following balance sheet of P merchandise limited इकतीस मार्च, हमें एसेट्स लाइबिलिटी और साथ के साथ कुछ एसेट्स दे दिया और हमें प्रॉफिट निकालने के लिए उसने कुछ एक प्रॉफिट दे रखा है जिसमें से सेल्स दे दिया उसने, ऑपरेटिंग कॉस्ट दे दिया और इंटरेस्ट दे दिया, खर्चे यानी इनकम दे दिया और उसके कुछ खर्चे, और हर साल का दे रखा है। अज्यूम रेट ऑफ टैक्स साठ परसेंट रहेगा और अर्निंग बारह परसेंट रहेगा हमारा। तो हम डिविडेंड वाले को फॉलो करेंगे। यहां पे आप नेट एसेट्स मेथड से भी निकाल सकते हो। सर नेट एसेट्स मेथड से कैसे निकालेंगे? टोटल ऑफ एसेट्स कर लेंगे, उसमें से माइनस कर देंगे हम प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, और एक हमारा जो प्रिलिमिनरी एक्सपेंस होता है ना ये भी माइनस हो जाता है। तो हम दोनों से कर लेते हैं। पहले इसको नेट एसेट्स मेथड से निकाल लेता हूं। नेट एसेट्स मेथड से Sir net assets method से हमारे पास टोटल एसेट्स गिवन है। सर टोटल एसेट्स क्या गिवन है सर? दैट इज आठ लाख पच्चीस हजार। सवाल ने कहा नहीं, मैं अपनी मर्जी से निकाल रहा हूं। माइनस कर दो इसमें से क्या प्रिलिमिनरी एक्सपेंस, दैट इज कितने का था हमारा, माइनस कर दो प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, कितने का है, है ही नहीं, चलो माइनस कर दो एक्स लाइबिलिटी, तो लाइबिलिटी तो सर है, कितने हैं चार लाख। ये आ गया हमारा नेट एसेट, कितने आ गए फटाफट माइनस करो, कितने आ गए तीन लाख पच्चीस हजार। अब इसको डिवाइड किससे कर दें हम, नंबर ऑफ शेयर से, तो value of shares that is तीन लाख पच्चीस हजार डिवाइडेड बाय आपको शेयर दे रखा है ढाई लाख दस रुपए का, दैट इज आपका पच्चीस हजार। निकाल दो क्या आ गई वैल्यू, कितने तीस रुपए, तेरह, ये वैल्यू आ गई। ये नेट एसेट्स मेथड से। सवाल में कुछ नहीं बोला था तो ये आंसर जो निकाल के दिखाया दिखाया ना, ये पता कौन से मेथड से निकाल के दिखा रहे हैं, डिविडेंड के हिसाब से। तो नेट एसेट्स मेथड से आगे अब डिविडेंड वाले से भी देख लेते हैं। एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, bcom ऑनर्स में क्वेश्चन आया, बच्चों ने बच्चे ना इस वाले सवाल में ये देख के घबरा गए। एसेट्स हमारा चाहिए वो एसेट्स जिसकी वैल्यू हो, मार्केट वैल्यू, और हमेशा preliminary expense, underwriter share, discount on issue of shares, इनका मार्केट वैल्यू हमेशा जीरो ही होता है। कभी भी आप प्रिलिमिनरी एक्सपेंस को क्या है, वो तो आपका एक फिक्टिशियस एसेट्स है, इसको मार्केट में बेचने जाओगे तो मार्केट वैल्यू बताए या ना बताए ऑलवेज क्या होगा, जीरो। इसलिए क्या करते हैं, माइनस कर देते हैं। मैंने पीछे फॉर्मेट में नहीं लिखा था लेकिन मैंने अभी बता दिया आपको, ठीक है। तो बच्चे इस वाले पॉइंट को देख के घबरा गए, सर ये क्या है। तो जब कभी भी आपको तीन चार सालों का प्रॉफिट दे देगा तो हमेशा एवरेज प्रॉफिट का इस्तेमाल करिएगा। हमेशा किसका लेना होगा हमें, एवरेज प्रॉफिट का। <coughs> तो चलिए कितने साल का प्रॉफिट था, हम पहले प्रॉफिट को निकाल लेते हैं। कितने साल का दे रखा था सर, एक दो तीन चार पांच सालों का प्रॉफिट है। मैं पांच कॉलम बना लेता हूं, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, फिफ्थ, ठीक है। सबसे पहले सेल्स दे रखा है आपको। सर सेल्स कितना है? छह सात आठ पांच नौ, छह सात आठ और क्या था, पांच और नौ, पांच और नौ लाख। ऊपर ईयर भी लिख ही देते हैं सिस्टमेटिक, तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह, दो हजार तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह। ये हम निकाल रहे हैं प्रॉफिट कैलकुलेट पर्टिकुलर। माइनस क्या कर दोगे इसमें से? एक्सपेंस। सर एक्सपेंस क्या क्या है सवाल में? सबसे पहले ये भी आपका एक्सपेंस है और इंटरेस्ट भी एक्सपेंस है, माइनस कर दीजिए। सबसे पहले माइनस कर दोगे आप एक्सपेंस, तो एक्सपेंस है ऑपरेटिंग कॉस्ट की बात करें तीन पैंतालीस, तीन पिचानवे, तीन पैंतालीस, थ्री नाइन्टी फाइव और चार लाख पैंतालीस हजार। अगला है हमारा two ninety five, four ninety five, two ninety five, four ninety five, ठीक है। माइनस क्या कर देंगे आप? इंटरेस्ट। अगर इंटरेस्ट की हम बात करें, इंटरेस्ट क्या है हर किसी का फिक्स है पच्चीस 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 हजार, पच्चीस हजार ही है ना इंटरेस्ट हमारा, पच्चीस पच्चीस पच्चीस। सवाल में देखो तो लॉन्ग टर्म बोरोइंग का भी दे रखा है आपको बारह परसेंट, और बारह परसेंट अगर निकालते हो ढाई लाख का तो कितना बनता है? दैट इज तीस हजार। कितना बनता है हमारा? तो यहां पे है ये इंटरेस्ट ऑन लोन, यहां पे क्या है ये इंटरेस्ट ऑन लोन। तो सवाल के हिसाब से सर डिबेंचर वाला भी तो इंटरेस्ट माइनस होना चाहिए ना, क्योंकि सारे इंटरेस्ट माइनस करोगे, ये लोन वाला इंटरेस्ट है, हमें किसका इंटरेस्ट माइनस करना पड़ेगा और डिबेंचर। तो डिबेंचर वाला इंटरेस्ट कितना बन रहा है? तीस हजार बन रहा है। सर कैसे बन रहा है तीस हजार? तो ढाई लाख रुपए पे आप बारह परसेंट निकालिएगा तो बन रहा है कितना? तो सिंपल सी बात है, आप तीस तीस हजार रुपए हर जगह से माइनस कर दीजिए। एक और इंटरेस्ट माइनस कर दीजिए, दैट इज, अब यहां एक प्रॉफिट जनरेट हो जाएगा। हर एक का निकालिए, हर एक स्टूडेंट एक एक का निकाल ले, जल्दी हो जाएगा। पहले का मैं निकाल रहा हूं, दूसरे का कोई और निकाल ले।
दो लाख। <coughs> दूसरे का बताइए, दूसरे का ढाई लाख। चलिए दूसरे का ढाई लाख, तीसरे का थ्री लाख, इसका पंद्रह और सोलह का भी निकालिए, और इसका, इसके बाद ये आ गया प्रॉफिट। क्या इसमें से टैक्स माइनस है? क्या इस प्रॉफिट में से टैक्स माइनस है? नहीं है, तो बिफोर टैक्स माइनस क्या कर देंगे इसमें से टैक्स। टैक्स का रेट आपको सिंपली क्वेश्चन में साठ परसेंट कह रहा था, तो आप साठ परसेंट निकाल लेंगे, इसका निकलेगा साठ परसेंट तो एक बीस, इसका साठ परसेंट एक पचास, इसका साठ परसेंट एक अस्सी, एक पचास का साठ परसेंट नब्बे, और तीन पचास का साठ परसेंट दो दस। अब जो हमारे पास प्रॉफिट निकल के आएगा that is profit after tax, है कि नहीं? <coughs> ये आ गया हमारा एटी, ये आ गया वन लाख, और ये आ गया वन, वन ट्वेंटी या ट्वेंटी, और ये आ गया सिक्सटी, और ये वन फोर्टी। एवरेज प्रॉफिट कैसे निकालते हैं? आपने ट्वेल्थ क्लास में बहुत सीखा है गुडविल वाले चैप्टर में। सभी को जोड़ के किससे डिवाइड कर देंगे, क्योंकि पांच सालों का प्रॉफिट है तो पांच से डिवाइड कर देंगे। तो अब सभी को मैं जोड़ लूं अगर एटी, एक अस्सी, एक बीस, साठ, एक चालीस, टोटल कितने हो गए? पांच लाख हुए। कितने आ गए? आपका प्रॉफिट आ गया एक लाख। दैट इज प्रॉफिट क्या आ गया आपका? पहले यहां तक देख लीजिए आप, ये सिंपल सा इक्वेशन है जो उस क्वेश्चन में बोला हुआ था। प्रॉफिट कितने आ गया? एक लाख आ गया। चलिए <coughs> अब सिंपल सा हम मेथड से कैलकुलेशन कर लेते हैं। क्या बोला था मैंने? Profit after tax. Sir profit after tax निकाल लिया, क्या था? एक लाख। माइनस क्या कर दो, ट्रांसफर करना जो भी है आपको जनरल रिजर्व में। तो सवाल में क्या जनरल रिजर्व में ट्रांसफर करने की कोई बात कह रहा है? तो यहाँ पे कहीं भी सवाल में जनरल रिजर्व करने की कोई भी बात नहीं कर रहा सर। ठीक है सर, जीरो है। अब मैंने कहा माइनस कर दो प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड, प्रेफरेंस शेयर ही नहीं है तो डिविडेंड काहे का? कितने आ गए? एक लाख। अब एक लाख जो आया है इसके बाद हम डिविडेंड रेट निकाल पाएंगे। डिविडेंड रेट क्या होता है सर? एक लाख रुपए divided by value of shares. Value of shares अगर देखो तो कितने का है हमारा? ढाई लाख का। तो डिवाइड ढाई लाख इंटू में हंड्रेड, क्या आया? फोर्टी। अब डिविडेंड वैल्यू पर शेयर निकालने के लिए क्या था, जो हमने डिविडेंड रेट निकाला, डिवाइड कौन सा रेट करते हैं जो दे रखा होता है सवाल में, और इनटू में पेड अप कैपिटल। तो dividend value per share is equal to dividend rate divided by जो आपका नॉर्मल रेट है या कैपिटल रेट भी बोल देते हैं इसे हम, इनटू में पेड अप। तो सर डिविडेंड रेट फोर्टी, सवाल में क्या दे रखा था ट्वेल्व पॉइंट फाइव और शेयर दस का था, ट्वेल्व पॉइंट फाइव और शेयर कितने का है, सॉल्व कर लीजिए क्या आ रहा है, थर्टी टू। क्लियर है? तो जो पीछे आंसर दे रखा था वो इस वाले मेथड से था, मैंने इससे भी कर दिया इसको। अब एग्जाम में तो बोला जाएगा, वैसे अगर नहीं बोला गया तो आपकी इच्छा इससे करें, लेकिन मैं सजेस्ट करूंगा जब ये वाला रेट मिल जाए ना तो समझ जाइए कि एग्जामिनर डिविडेंड यील्ड वाला ही पूछने की कोशिश कर रहा है आपसे। <coughs> यहां पे तीनों मेथड पूछ लिया गया है, हम तीनों मेथड में जो एक मेथड बचा हुआ है वो भी सीख लेंगे। चलिए अभी आगे चलते हैं। <coughs> सवाल नंबर नाइन, यहां तक हर किसी को समझ में आ रहा है प्रॉपर, कोई दिक्कत? क्वेश्चन नंबर नाइन करें स्टार्ट। देखिए कहता है the following figure were extracted A limited, किसी कंपनी का है जिसमें डिफरेंट कैटेगरी के शेयर्स हैं और डिफरेंट डिफरेंट इसका फेस वैल्यू तो सेम ही है but paid up value different है। पहले का फुल्ली तीस और पच्चीस, जनरल रिजर्व दे दिया, एक्सटर्नल लाइबिलिटी, डेप्ट का मतलब होता है लाइबिलिटी, डेप्ट का मतलब होता है लाइबिलिटी, टोटल टेंजिबल एसेट्स भी दे दिया आपको। इसका मतलब सर इसी का टोटल दे रखा है इसने, आप ध्यान से देखोगे तो इसी का टोटल मिलेगा आपको। तो हम भी यही करते हैं, टोटल एसेट्स दे दिया। Normal average profit less tax, after tax दे रखा है एस्टिमेटेड पचास हजार रुपए and estimated rate capitalisation rate दस परसेंट। तो ये वाला रेट और प्रॉफिट इस्तेमाल होगा किसके लिए, डिविडेंड यील्ड किसे हमें वैल्यू ऑफ शेयर्स को निकालने के लिए। कहता है calculate value of shares, capitalisation earning method, ठीक है सर एक न्यू है ये अभी सीखा नहीं है, अर्निंग कैपेसिटी ये तो सीख लिया डिविडेंड वाला, और नेट एसेट्स भी सीख लिया, ये दोनों तो सीख लिया। पहले हम फटाफट ये दोनों कर लेते हैं, लास्ट में हम ऊपर वाला कर लेंगे फॉर्मूला लिख के, सिंपल सी बात है। तो आइए सबसे पहले कौन सा सीखा था वही अप्लाई करते हैं, हम नेट एसेट सीख लेते हैं। सर नेट एसेट्स में क्या कहता है, एसेट्स की वैल्यू ले लो, तो हमें टोटल एसेट्स दे रखा है दैट इज सेवन फिफ्टी, इसमें से माइनस कर दो एक्सटर्नल लाइबिलिटी, माइनस कर दो प्रेफरेंस शेयर कैपिटल इफ है अगर कोई तो। एक्सटर्नल लाइबिलिटी की बात करें तो पिछहत्तर हजार, प्रेफरेंस शेयर है नहीं तो जीरो, कोई फिक्टिशियस एसेट्स है नहीं तो माइनस नहीं करेंगे, तो माइनस करके क्या आ जाएगा हमारा छह लाख। ये क्या आ गया हमारा, इसके अंदर ऐड कर दो क्या sir, notional, notional call. Sir notional call क्या होगा, जितने पेड अप नहीं है, यानी सर एक शेयर हमारा पांच हजार जो बी वाला है और सी वाला जो हमारा पांच हजार, बी वाले में पचास के बदले तीस दे चुका है तो इसका मतलब बीस आएगा, और सी वाले में पचास के बदले पच्चीस दे चुका है तो कितने आएंगे पच्चीस। तो इसका मतलब सर पचास इंटू बीस एक लाख और पच्चीस कितने हो जाएंगे ये क्या करना है हमें, ऐड ऑन कर देना है। क्या करेंगे हम, ऐड कर देंगे। टोटल करिए क्या आता है। हालांकि इसको मैंने पिछली क्लास में एक और मेथड से भी बताया था। नौ लाख कितने आ गए? अगर नौ लाख रुपए तो वैल्यू ऑफ शेयर क्या होगा? Net assets divided by number of shares. तो नेट एसेट्स है कितने का? नंबर ऑफ शेयर्स देख लो कितने, पांच, दस और पंद्रह हो गए ना, तीनों को जोड़ देंगे तो डिवाइडेड बाय पंद्रह, ये साठ रुपए का आ गया। यानी ए वाला जो है फुल्ली पेड अप है तो ये साठ ही रहेगा। बी वाला जो है साठ में से कुछ पेमेंट नहीं आए तो उसे माइनस कर देते हैं जो नहीं आया, यानी कितने नहीं आए, बीस रुपए, तो बीस माइनस करिए, ये कितना आ जाएगा। और सी वाले में साठ में से माइनस करिए, कितने नहीं आए, पच्चीस, तो कितने आएंगे, पैंतीस। तो ये आपका तीसरे वाला आंसर मैंने फाइंड कर दिया, तीसरा आंसर। अब डिविडेंड वाले पे आ जाएंगे, डिविडेंड के बाद लास्ट वाला सीख लेंगे। बताइए <coughs> डिविडेंड वाले के लिए हमें प्रॉफिट चाहिए, गिवन है, इस प्रॉफिट में से कोई जनरल रिजर्व में ट्रांसफर करना हो तो वो भी कर देंगे, और कोई प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड है वो भी कर देंगे, दो ही चीज माइनस करते हैं। और इस मजे की सवाल देखो, इसमें ना तो जनरल रिजर्व की बात कर रहे हैं और ना ही प्रेफरेंस शेयर है, तो सिंपल इसी को हम क्या मान लेंगे, जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है वही हम सीधा डिविडेंड निकाल सकते हैं। पीछे ही कर लेते हैं। Dividend rate, profit for equity divided by value of और इंटू में हंड्रेड। सर इस सवाल के अंदर आप बताइए प्रॉफिट फॉर इक्विटी कितना होगा, सब कुछ माइनस प्लस करने के बाद। हमें प्रॉफिट दे रखा है पचास हजार और इसमें जिन जिन चीजों को माइनस करना सीखा है सर, प्रेफरेंस शेयर का dividend minus, sir general reserve में ट्रांसफर माइनस, इस सवाल में है क्या वो? तो हमारा प्रॉफिट फॉर इक्विटी भी कितना ही आ जाएगा, पचास ही आ जाएगा, सिंपल सी बात है। सर पचास हजार आ गया। डिवाइड वैल्यू ऑफ इक्विटी अगर बात करें तो वैल्यू ऑफ इक्विटी कितने हैं, जितना पेड अप का वैल्यू आया वो, यानी दैट इज पांच लाख इनटू में कितने आगे बताओ? हाँ, 9.5% ना, सही से देख लो एक बार, ठीक है। अब हमारा वैल्यू ऑफ शेयर क्या आएगा सर? वैल्यू ऑफ शेयर्स क्या आएगा? आएगा हमारा dividend rate divided normal rate into में पेड अप। तो सर डिविडेंड रेट कितना है? हर किसी का पेड अप अलग अलग है ना, हर किसी का पेड अप अलग है तो हर किसी का अलग अलग निकाल लेंगे। फॉर्मूला लिख दिया। यहां पे हमारे पास कौन कौन है सर? ए है, बी है और सी है। अगर बात करें तो डिविडेंड कितना आया हमारा? 9.5 डिवाइडेड बाय नॉर्मल रेट सवाल में दे रखा था, क्या दे रखा था हमें? 10 रुपए, 10% यानी यहां पे पेड अप पूरे 10 है, 10 था कितने? 50 है, पूरे 50। सर यहां पे पेड अप कितने हैं? 50। यहां पे आएगा 9.5 डिवाइडेड बाय 10, पेड अप कितने थे? 30। यहां पे 9.5 डिवाइडेड बाय 10, पेड अप कितने थे? तीनों के रेट अलग अलग आ जाएंगे सर। बताइए पहले का क्या है, कितने? 47.5, दूसरे का 28 पॉइंट, तीसरे का 23.75, दूसरा हो गया। ये पॉइंट में आगे पीछे हुआ होगा, 80 आ रहा है, 28.56 पॉइंट में फ्रैक्शन में जा रहा होगा। दूसरा भी डन। अब कौन सा करना है हमें? पहला। पहला कौन सा मेथड है? कैपिटलाइज मेथड। तो सर इसका फॉर्मूला क्या होता है? कैपिटलाइजेशन मेथड का फॉर्मूला होता है अर्निंग थोड़ा इधर कर दे। Earning for equity divided by value of share into में पेड अप शेयर, इनटू में पेड अप शेयर। अगर हम पहले की बात करें, अर्निंग कितना था हमारा, मैं यहीं पे एक अप्लाई करके दिखाता हूं, पचास, और पहले का इक्विटी कितना था, पांच हजार इंटू में पचास, ढाई लाख। नहीं नहीं, इसका अलग होगा थोड़ा, इसमें रेट भी दे रखा था ना सवाल में, रेट दे रखा है दस ना, तो इसका हो जाएगा दस परसेंट रेट है ढाई लाख का पच्चीस हजार, तो पचास डिवाइडेड बाई पच्चीस हजार इंटू में पचास डिवाइडेड बाई ढाई लाख इंटू में सैंतालीस पॉइंट पाँच, दस परसेंट हमारा है पाँच हजार, पाँच लाख, पाँच पच्चीस डिवाइडेड बाई पाँच लाख पच्चीस हजार।
चलिए इसका फॉर्मूला बना देते हैं। देखिए formula, normal capital divided by paid up capital into में पेड अप रुपीस। अभी इतने सवाल करेंगे क्लियर हो जाएगा। सर नॉर्मल कैपिटल कैसे आता है? Is equal to profit into में हंड्रेड डिवाइडेड बाय रेट। याद होगा आपको गुडविल में भी सुपर प्रॉफिट कैपिटलाइजेशन मेथड से निकालते थे, रेट को रिवर्स करोगे तो पूरा कैपिटल आ जाएगा। आ जाइए नेक्स्ट पेज पे ही कर लेते हैं। सर कैपिटलाइजेशन रेट क्या होता है? मेथड बोल लो आप। फॉर्मूला कहता है सर नॉर्मल रेट के हिसाब से capital divided by paid up capital into में पेड अप वैल्यू, जो हमारा वैल्यू है। हमें ए का निकालना है, बी का निकालना है और सी का निकालना है। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें निकालना पड़ेगा नॉर्मल कैपिटल। नॉर्मल कैपिटल क्या होता है? Profit into hundred divided by rate. Sir profit सवाल में कितने का था, रेट कितना था, दस इंटू में सौ, तो कितने आ गए? पांच लाख। ये नॉर्मल कैपिटल आ गया, ठीक है। फॉर्मूले में पुट करते हैं। नॉर्मल कैपिटल कितने हैं? टोटल पेड अप कैपिटल ढूंढिए, बताइए टोटल कितना कैपिटल है जितना पेड अप हो चुका है। कौन बताएगा टोटल पेड अप कैपिटल कितना है सवाल में? पांच पच्चीस, जितना दे रखा है वही होगा। और पहले वाले का पचास रुपए पेड अप था, इंटू में पचास।
दैट इज सैंतालीस पॉइंट सिक्स वन। दूसरे का भी डिवाइडेड बाय पांच पच्चीस इंटू में कितने थे तीस, अट्ठाईस पॉइंट, तीसरे का भी पांच लाख कितने थे पच्चीस, ट्वेंटी थ्री पॉइंट। तो आप देखोगे इसका सैंतालीस अट्ठाईस और तेईस, और इसका भी रेट कितना आया था सैंतालीस अट्ठाईस और पॉइंट का थोड़ा बहुत फर्क होगा, और दोनों का आंसर यहाँ पे वही लिख रखा है जो कि था। समझ में आ गया, क्लियर है? चलिए हाँ जी बताइए, क्लियर है आपको? किसी को डाउट? जितने बच्चे लाइव है बता दे फटाफट, कोई डाउट है तो। सारे क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं दस दस नंबर के। क्या कहता है, from the following information related to the company calculated value of its equity. ठीक है sir, share as per intrinsic value method. कौन सा होता है intrinsic value? Net assets method होता है। डिविडेंड वाले का बोलता है अर्निंग मेथड या डिविडेंड यील्ड मेथड, और कैपिटलाइजेशन वाले का कैपिटल। इंट्रिंसिक कौन सा? Net assets. नेट एसेट्स के लिए वैल्यू ऑफ एसेट्स चाहिए। आपका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दे रखा है सर, कोई काम का नहीं है। हाँ सर, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल का हमारा रोल आता है इसके अंदर, ऐसे बात नहीं है नहीं आएगा। Equity share number of shares divide करने के काम आएगा। एक्सपेक्टेड अर्निंग सर किसी काम का नहीं है। एनुअल ट्रांसफर रिजर्व किसी काम का नहीं है। ये सारी बातें तो डिविडेंड वाली बात कर रही है। रिजर्व एंड सरप्लस दे रखा है। नॉर्मल डिविडेंड रेट ये भी काम का नहीं है, ये तो हम डिविडेंड यील्ड वाले में निकालते हैं। एक्सटर्नल लाइबिलिटी ये है सर काम का, और फिक्टिशियस एसेट्स है काम का। यानी आपको लाइबिलिटी साइड में शेयर्स दे दिया, रिजर्व एंड सरप्लस दे दिया, एक्सटर्नल लाइबिलिटी, तो टोटल एसेट्स निकाल सकते हैं। तो टोटल एसेट्स देखिए, <coughs> टोटल एसेट कैसे निकालेंगे? पहले इक्विटी शेयर कैपिटल रख लेंगे आप, कितने दे रखे हैं? हजार शेयर दस रुपए वाला, लेकिन पेड अप तो आठ है ना, तो अस्सी हजार हो जाएगा। दस हजार है ना, अस्सी हजार। प्रेफरेंस शेयर कैपिटल कितने हैं सर? हजार, दस हजार, दस वाला फुल्ली पेड अप है। Reserve and surplus sir, reserve and surplus कितना? ढाई लाख। और सर एक्सटर्नल लाइबिलिटी, लाइबिलिटी कितने का? पिछहत्तर का। तो टोटल करिए, एसेट आ गया कितने? सत्ताईस लाख कहां से आएगा? पांच लाख पांच हजार।
ठीक है, अब पांच लाख पांच हजार को एसेट्स को ठीक कर लिया जाए तो दैट इज एसेट्स कितना है हमारा पांच लाख। इसमें सबसे पहले ऐड कर लो notional call. Sir notional call दो रुपए होगा दस हजार पे, दैट इज बीस हजार। लेस कर दो प्रेफरेंस शेयर कैपिटल और लेस कर दो फिक्टिशियस एसेट्स, यही सीखा है ना हमने। प्रेफरेंस शेयर कैपिटल कितने का है, एक लाख, ये सारे माइनस हो जाएंगे। और फिक्टिशियस एसेट सवाल कह रहा था, ये वैल्यू ऑफ एसेट्स आ गए, दैट इज चार लाख पांच हजार। लाइबिलिटी भी रहता है ना, फिर वही एरर हो जाता हमसे, है ना। लेस मैं रफली कर रहा हूं, आपको पता होना चाहिए, सॉल्यूशन गिवन है। लाइबिलिटी कितने का था, सेवेंटी फाइव, तीन लाख। वैल्यू ऑफ शेयर्स कैसे निकालेंगे, value of shares divided by number कितने हैं, दस हजार, तैंतीस रुपए, इकतीस, माइनस प्लस गलत किया है क्या, देखो टोटल माइनस प्लस तो गलत नहीं किया। पांच लाख पांच हजार भी वही था भाई, बीस हजार notional call. Okay, notional call without add किए हुए किया हुआ हमने, नोशनल कॉल करके किया है, बस ये फर्क है, कोई दिक्कत नहीं। आप जब भी नोशनल कॉल ऐड करेंगे ना, क्योंकि सवाल में कहीं भी नहीं कह रहा है कि फ्यूचर नियर बाई है, बस एज पर इंट्रिंसिक वैल्यू कह रहा है, तो आप अजम्पशन ले लेंगे कि नोशनल कॉल जो नियर बाई वो कॉल मांगेगा, ये नोट देना पड़ेगा आपको, ध्यान रखिए, क्योंकि सवाल में पता नहीं चलेगा। और अगर आप नहीं ले रहे नोशनल कॉल तो आपको ये भी मेंशन करना पड़ेगा कि नियर बाई फ्यूचर में वो डिमांड नहीं करेगा। और नियर बाई फ्यूचर में डिमांड कब करता है, आपको क्वेश्चन कई बार हिंट देता है वो लिक्विडेशन की साइड जा रहा है, तो जब कंपनी बंद होने जाएगा तो वो डिमांड कर लेगा आपसे, ठीक है ना, लिक्विडेशन के टाइम पे। अगर कहता है कंपनी लिक्विडेट होने हो रहा है तो समझ लेना नियर बाई फ्यूचर मांगा ही जा रहा है, ठीक है। तो इसमें इस तरीके से था, बस वो है, आप दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं। अगला सवाल है आपके सामने, कुछ कैपिटल इक्विटी दे रखा है और रेट वगैरह दे रखा है। Calculate the value per share equity according to dividend yield method, total assets and total liability and fictitious asset. Assume out of the total assets worth 350 fictitious. तो सर इसकी कोई वैल्यू नहीं है, डिविडेंड यील्ड मेथड में तो एसेट्स का कोई मैटर ही नहीं है, तो सिंपल यहाँ कैपिटल रिजर्व प्रॉफिट वगैरह निकाल के आप कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ इंट्रिंसिक वैल्यू शेयर भी निकाला है क्या, सवाल में रिक्वायरमेंट है क्या, या मैंने, हाँ intrinsic value per share and dividend भी दोनों है, तो अब दोनों हो जाएगा ये।
नाउ क्लियर है वॉइस? अब क्लियर है वॉइस? तो क्वेश्चन नंबर जो फोर था वो मैंने होमवर्क में नहीं दिया, ये वाला ना मैंने पढ़ा जरूर बट होमवर्क में नहीं दिया क्योंकि इसको मुझे कराना है। क्वेश्चन नंबर फाइव होमवर्क में एज इट इज हो जाएगा, सिंपल है, एग्जाम दो हज़ार अठारह में पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर सिक्स आप अगेन देखेंगे सेम क्वेश्चन टाइप रिपीट हुआ जो मैंने अभी किया है, ठीक है ना। सरप्लस डिविडेंड, मेरे को लगता है सेम क्वेश्चन तो नहीं है अभी आंसर से, हाँ सेम ही क्वेश्चन रिपीट हो गया ये, एक बार लिख लेना किसी पे रिपीट क्वेश्चन है, ये तो करना ही नहीं है। क्वेश्चन नंबर सेवन पे आ जाइए, अगेन लाइबिलिटी इक्विटी सारी बातें दे रखी है, इस टाइप के सवाल भी हमने किए, फिक्टिशियस एसेट्स भी दे रखा है। आपको कंपनी के शेयर इंट्रिंसिक से भी निकालना, यील्ड से भी हो जाएगा। देखो ये दस नंबर का पंद्रह नंबर का सवाल आता है, तो आपने अभी तक दूसरी ही क्लास है इसकी, और दूसरी क्लास में देखोगे कि आप जो एग्जाम में क्वेश्चन आए हुए वो कर पा रहे हो, तो इसका मतलब बहुत ही सिंपल चैप्टर है। इसी तरीके से आपका अगला जो चैप्टर मैं करवाऊंगा valuation of goodwill, वो भी बड़ा सिंपल चैप्टर है।
चलिए सर ये भी होमवर्क में टिक कर लीजिएगा। आठवां सवाल, आपको एसेट्स लाइबिलिटी दे दिया और यहाँ पे इंट्रिंसिक और यील्ड मेथड इसने बता दिया, ये भी रहेगा होमवर्क में। तो ये एक सवाल सिर्फ इसके नहीं कर पाएंगे, बाकी सारे सवाल होमवर्क में। अगली क्लास के अंदर ये पूरा चैप्टर खत्म हो जाएगा। अब रही बात आपका सर, कुछ बच्चों का सर कंपनी लॉ का अपडेट नहीं हो रहा, कल कंपनी लॉ की वीडियो अपलोड हो जाएगी। कौन से टॉपिक का? चैप्टर वन खत्म हो जाएगा, चैप्टर टू का भी काफी सारे पार्ट मैं अपलोड कर दूंगा कल ही, ठीक है। तो कल अपलोड हो जाना है आपका company law, don't worry, regular class लेके। लाइव क्लास में उसमें प्रॉब्लम है, मैं कभी भी कंपनी लॉ का जब टाइम मिल रहा है मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं, मैं लाइव चला जाऊंगा, आपको जब भी टाइम मिलेगा जो बच्चे अवेलेबल है ठीक है, नहीं तो रिकॉर्डेड बिल्कुल सेम रहेगा, उसमें डाउट का सवाल ही नहीं है, सिर्फ आपको थ्योरी सुनना होता है, ठीक है। तो valuation of shares एक क्लास और लगना है, उसमें खत्म हो जाएगा, दैट इज आपकी परसों कल जो भी लगानी होगी मैं आपको शेड्यूल में मैसेज करता हूँ। क्लियर है हर बच्चों को? तो इस सवाल के एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ने, पहले पूरे फॉर्मूले लिख लेना एक पेज पे, तीन ही सवाल है, तीन ही फॉर्मूले, उसको एक्सप्लेन कर लेना और फिर इस सारे क्वेश्चंस को कर लेना है आपने, ठीक है सर। क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं, ठीक है। क्या कहता है क्वेश्चन में, आपको कुछ इक्विटी शेयर दे रखा है और दो टाइप के इक्विटी शेयर है सवाल में, एक आपका पंद्रह हजार और एक बीस हजार। ये दस रुपए वाला है, ये भी दस वाला है, फर्क इतना है ये फुल्ली पेड अप है और ये छह रुपए पेड अप है, और nine percent cumulative preference share है, long term borrowing and etcetera इधर है। ये वाला जो एसेट्स होता है ना, ये वाला, ये होता है हमारा फिक्टिशियस एसेट्स। ये एसेट्स कौन सा एसेट्स होता है? फिक्टिशियस एसेट्स। कौन कौन से फिक्टिशियस एसेट्स होते हैं सर? एक तो profit and loss, preliminary expense, discount on issue of debenture. ये तीन तरीके के ऐसे खर्चे हैं जिसको फिक्टिशियस एसेट्स बोलते हैं। रिकंस्ट्रक्शन में भी हमने देखा था ये। ओके सर, आगे आते हैं अदर इंफॉर्मेशन। कहता है current value of sundry assets, आपका सन्ड्री एसेट्स का करंट वैल्यू दे रखा है आपका, वो भी फिक्स वाले का, यानी इसकी बात कर रहे हैं। दैट स्टॉक भी आपको दे रखा है, इन्वेस्टमेंट का भी वैल्यू, फेच का मतलब इतने का इन्वेस्टमेंट चल रहा है मार्केट में। Thirty percent debtor doubtful debts remaining seventy percent to be recover, मतलब सत्तर परसेंट ही लेना है डेटर में। Preference share dividend arrear for last two year, सारे डिविडेंड पेड करने पड़ेंगे क्योंकि ये क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर है। तो क्यूमुलेटिव का मतलब दो तरीके के प्रेफरेंस शेयर होते हैं, ध्यान रखिएगा। अगर मैं आपसे बोलूं प्रेफरेंस शेयर कैपिटल तो दो तरीके के होते हैं, एक होता है नॉन क्यूमुलेटिव और एक होता है क्यूमुलेटिव। सर इन दोनों में फर्क क्या है? जैसे मान लो टेन परसेंट आपका प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है एक लाख, तो अगर मैं आपसे इसका डिविडेंड पूछूं तो आप बोलोगे सर इसका डिविडेंड कितना आएगा?
डिविडेंड कितने आएंगे बताइए, तो दैट इज दस हजार। Year one, year two, year three, company का प्रॉफिट ही नहीं था और कंपनी ने पिछले तीन सालों में इनको डिविडेंड नहीं दिया है, जो बनता गया। अब बात करते हैं अगर नॉन क्यूमुलेटिव शेयर है तो चौथे साल में अगर कंपनी ने प्रॉफिट कमाया तो हक बनता है कि चौथे साल में कंपनी डिविडेंड दे दे कितना, फिर से दस हजार। अगर नॉन क्यूमुलेटिव है तो सर सिर्फ इसे दस हजार का ही पेमेंट करना पड़ेगा। क्यूमुलेटिव का मतलब होता है इकट्ठा, अगर क्यूमुलेटिव है जिस साल प्रॉफिट होगा इसको पूरे के पूरे चालीस हजार रुपए पेमेंट करने पड़ेंगे। तो क्यूमुलेटिव और नॉन क्यूमुलेटिव में बस इतना ही फर्क है कि क्यूमुलेटिव वाले पार्ट के अंदर अगर कोई पिछला एरियर डिविडेंड का है तो उसको भी जोड़ के आगे पेमेंट करना पड़ता है, इसलिए वर्ड आ गया क्यूमुलेटिव। क्यूमुलेटिव का मतलब होता है इकट्ठा करके देंगे हम। नॉन क्यूमुलेटिव अगर जिस साल आपको डिविडेंड नहीं मिला वो कंपनी और डायरेक्टर की मर्जी है कि वो डिविडेंड आपको नहीं भी देगा तो आप कुछ कर नहीं सकते उसके अंदर, ठीक है। तो यहां पे प्रेफरेंस शेयर कौन सा है हमारा, क्यूमुलेटिव। और सवाल में कहता है एरियर हमारे दो साल, पिछले दो साल के थे और इस साल का भी निकलेगा तो तीन साल के डिविडेंड हो जाएंगे हमारे। अगर हम निकाले तो कहता है find out the value per share by the net assets method and both fully partly. कहता है दोनों मेथड से निकालना है, ठीक है ना, sorry net assets method both fully share का भी और पार्टली शेयर का भी, ठीक है। तो ये मैंने थोड़ा सा क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर का बता दिया आपको। चलिए अब आ जाते हैं सर, टोटल एसेट्स लिख लेते हैं, क्या क्या दे रखा है हमें। एसेट्स पहले लिख लेंगे हम। एसेट्स में देखा जाए तो सबसे पहले हमारा sundry assets. Sir sundry assets सवाल खुद ही कह रहा है कितने का है, चार लाख दस हजार। स्टॉक कितने का है, फोर्टी थाउजेंड। और आगे कहता है इन्वेस्टमेंट चौदह हजार का है, चौदह हजार। प्रेफरेंस शेयर लास्ट उसको, सॉरी डेटर, कौन बताएगा डेटर कितना होगा? डेटर ऑलरेडी हमारे पास कितने का है, अब चालीस का कितने परसेंट लेना है, सिर्फ सत्तर परसेंट, तो चालीस हजार का सत्तर परसेंट अट्ठाईस हजार, ठीक है। प्रेफरेंस शेयर के अभी बाद में बात करते हैं, पहले हम टोटल एसेट्स तो निकाल ले। टोटल एसेट्स बताइए क्या आ रहा है, टेन ईयर देना है टोटल एसेट्स बताइए क्या आ रहा है।
फटाफट बता दीजिए टोटल एसेट्स। अच्छा हाँ एक मिनट एक मिनट, कैश भी लेना पड़ेगा। सर कैश और बैंक रह गया, ओके। अरे हमने फिक्स एसेट्स ले लिया, इन्वेस्टमेंट ले लिया, स्टॉक ले लिया, डेटर ले लिया, कैश और बैंक रह गया। तो नाउ बैंक, बैंक कितने का है? चालीस हजार। अब टोटल बता दीजिए। मैंने कहा था टोटल एसेट्स में से हमेशा फिक्टिशियस एसेट्स को माइनस कर दिया जाता है, लेकिन अगर आप टोटल एसेट्स में इसको जोड़ो ही ना तो माइनस भी नहीं होगा, सिंपल सी बात है ना। टोटल बताइए क्या आ रहा है, पांच लाख बत्तीस हजार। ठीक है, इसमें ऐड क्या कर देंगे, नोशनल कॉल, और ऐड लेस क्या कर देंगे, पहले सबसे पहले लेस वाली बात करते हैं, लाइबिलिटी सारा लेस करना है हमें, तो लेस कर देते हैं सर लाइबिलिटी और preference share capital, less preference share capital. तो प्रेफरेंस शेयर कैपिटल कितने का है, साठ हजार। लेस कर देंगे क्या सर हम, दोनों लाइबिलिटी, यानी long term loan, long term loan दस हजार, एक लाख है, और लेस कर देंगे क्रेडिटर, क्रेडिटर कितने का है, पहले आप इसको लेस करके बताइए क्या आ रहा है कैलकुलेटर। क्लियर, तीन लाख, अब तीन लाख बारह हजार आ गया। ठीक है, अब देखिए कहता है कि प्रेफरेंस शेयर का ये डिविडेंड लास्ट टू ईयर का एरियर था, तो लास्ट टू ईयर का एरियर है, प्रेफरेंस शेयर कौन सा है हमारा, तो क्या ये मुझे फ्यूचर में देने हैं या नहीं देने हैं? कुछ भी हो जाए, जिस साल प्रॉफिट होगा आपको देना ही देना पड़ेगा। तो क्या ये भी एज ए लाइबिलिटी बन चुका है नहीं बन चुका? तो अब ये भी हम माइनस कर देंगे, लेस तो प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड है, कैसे निकालोगे सर, साठ हजार पे कितने परसेंट, नौ परसेंट, और कितने, दो साल का, बताइए क्या आता है, दस आठ सौ। अब माइनस करके बताइए, मैं इधर आ जाता हूं, इसको कंटिन्यू इधर कर रहा हूं। नेट एसेट तीन लाख बारह सौ या बारह हजार, यहां तक देखिए किसी बच्चे को कोई दिक्कत, यहां तक किसी बच्चे को कोई दिक्कत? अरे यार, यहां तक हर किसी को क्लियर है? चलिए अब इसमें हम ऐड क्या कर देते हैं। अब यहां पे क्वेश्चन रेज होता है सर अब नोशनल कॉल को ऐड करें या ना करें, आपका अजम्पशन लेना पड़ेगा कि क्या यहां फ्यूचर में लग रहा है कि कॉल मांगा जाएगा, नहीं लग रहा है अगर आपको तो अजम्पशन ले लो, फ्यूचर में कॉल नहीं मांगा जाएगा आप मत ऐड करिएगा। अगर लगता है फ्यूचर में कॉल मांगा जाएगा, वाइंडिंग अप प्रोसेस में कंपनी है तो ऐड कर दीजिएगा। मैं दोनों से करके दिखा देता हूं। एक बार हम अजम्पशन ले लेते हैं कि फ्यूचर में कॉल मांगा जाएगा तो ऐड कर देंगे नोशनल रेंट, दैट इज हमारा कितना बन जाएगा ये आपका बीस हजार इंटू में चार, बीस हजार इंटू में यानी अस्सी हजार, तो ये आ जाएगा three eighty one two hundred. अब इसको डिवाइड किससे कर दो, वैल्यू ऑफ शेयर्स निकालने के लिए three eighty one two hundred divide कर दो इसको किससे sir, number of shares. Number of shares कितने, पैंतीस हजार। एक शेयर की वैल्यू क्या आ गई, एक शेयर की वैल्यू बताओ, हाँ क्या रहा है, टेन पॉइंट एट नाइन, चलो टेन पॉइंट एट मान लेते हैं। तो जिसका फुल्ली पेड अप है, दो कैटेगरी के शेयर है, नंबर वन नंबर टू, जो फुल्ली पेड अप है उसका क्या आएगा बताओ, उसका तो टेन पॉइंट एट नाइन रहेगा। जो पार्टली पेड अप है उसका क्या होगा, टेन पॉइंट एट नाइन, उसमें से माइनस कर देंगे जितना पेमेंट नहीं किया, दैट इज चार, तो सिक्स पॉइंट एट नाइन आ जाएगा। क्लियर है? दूसरा मेथड, अगर नियर बाय फ्यूचर में आप नहीं मांगते पैसे, फ्यूचर में आप पैसे ही नहीं मांग रहे तो क्या होगा, अगर फ्यूचर में पैसे नहीं मांगोगे तो आपका नेट एसेट्स जो रहेगा वो रहेगा तीन लाख बारह सौ, और नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं, दैट इज आपका है पंद्रह हजार, पैंतीस हजार। वैल्यू ऑफ शेयर्स निकालिए, तीन लाख बारह सौ डिवाइड पैंतीस हजार, यहां क्या आ रहा है, डिवाइड करिए, सत्ताईस हजार क्यों? नंबर ऑफ शेयर्स है ना, कितने आ गए? कितने? दस थोड़ी आएगा यार, एट पॉइंट सिक्स बता रहे हैं, eight point six, eight point six किसका आ गया? जिसका फुल्ली पेड अप होगा। पार्टली पेड अप वाले का क्या करेंगे, इसमें से माइनस कर देंगे, जो कितना माइनस करना है हमें, चार रुपए, ठीक है ना। हाँ वो भी कर सकते हैं। हाँ देखो अब क्वेश्चन रेज होता है, मैं इसको दोबारा लेके चलता हूं। चलो मैं पीछे पेज पे आ जाता हूं क्लियर करने के लिए। हमारा नेट एसेट्स था, दैट इज हमारा नेट एसेट्स जो था वो था तीन लाख बारह सौ। नंबर ऑफ शेयर्स एक तो पंद्रह हजार जिसने पूरे दिए, नंबर ऑफ शेयर्स एक दस हजार जिसने पूरे पैसे नहीं दिए, टोटल दस था बीस, बीस टोटल देखा जाए तो पैंतीस हजार शेयर है। अगर आप फ्यूचर में कॉल मांग लेते हो, अगर आप फ्यूचर में कॉल मांगते हो, कई बार कह रहे हैं कि इसमें आंसर डिफरेंस आ जाता है, क्यों आ जाता है, थोड़ा सा इसको मुझे आगे बताना भी था। अगर इनकेस फ्यूचर में कॉल मांगते हो तब आप डिवाइड इससे कर देना, कोई फर्क नहीं पड़ेगा आंसर में अगर फ्यूचर में कॉल मांगते हो तो, ठीक है। अगर फ्यूचर में कॉल नहीं मांगते हो तो आप रुपीस की वैल्यू निकाल के कर दो, वो बेटर है। और बिना रुपीस के वैल्यू निकाल के भी किया जा सकता है। उस टाइम पे हम क्या करेंगे, इस शेयर्स को ना प्रपोर्शनेट कर देंगे। जैसे मान लो दस वाला शेयर है, पांच रुपए पेड अप है, और अगर बीस हजार शेयर है तो हम बीस हजार शेयर नहीं मांगेंगे, हम इसको कितने शेयर मान लेंगे, दस हजार मान लेंगे, शेयर को ही तोड़ देंगे। तो अगर यहां पे मैं शेयर्स को तोड़ता हूं कि सर बीस हजार जो शेयर है ना उसमें पांच था, तो आपने दस बटे में पांच करा, तभी तो सॉरी पांच बटे में दस कर दिया था। अब यहां पे कितने हैं, छह है, मतलब छह रुपए दे रखा है इसने, तो छह बटे में दस करो, कितने आ रहे हैं, बारह हजार आ गया, ये नंबर आ गया। ऐसे सिचुएशन में आप वैल्यू पर शेयर निकालना है ना, तो आप अब तीन लाख बारह हजार लो, डिवाइडेड बाय बारह हजार ये ले लो और पंद्रह हजार ये fully paid up, fully paid up वाला, तो सत्ताईस हजार।
तीन लाख बारह सौ डिवाइडेड बाय सत्ताईस हजार, ये आ गया इलेवन पॉइंट क्या आ गया one five, eleven point one five आ गया। ये एक शेयर की वैल्यू है और एक शेयर कौन से दस रुपए वाले की वैल्यू है, क्योंकि ये सारे शेयर को मैंने दस रुपए में कन्वर्ट कर दिया है। और अगर हम दूसरे number one fully paid up का तो ये आ गया, जो पार्टली पेड अप है वो कैसे निकालोगे, ग्यारह पॉइंट वन फाइव माइनस में चार रुपए कर दो, तो ग्यारह पॉइंट वन फाइव माइनस में चार, सेवन पॉइंट एक तो ये तरीका है। दूसरा ऑल्टरनेटिव आप क्या कर सकते हो, आप रुपीस के टर्म्स में निकाल लो, यानी तीन लाख बारह सौ को डिवाइड कर दो कितने रुपए का शेयर था, दैट इज टू सेवेंटी, तो आपको एक रुपए का वैल्यू मिल जाएगा जो पहले करा हुआ है हमने। ये आ गया वन पॉइंट वन वन। अब शेयर्स की वैल्यू निकालना है नंबर वन, नंबर वन देखा जाए तो दस रुपए का शेयर है तो one point one one that is ग्यारह पॉइंट एक एक, नहीं दस पॉइंट इलेवन, दस पॉइंट, पॉइंट में थोड़ा फर्क आ जाएगा, कोई बात नहीं, टेन इलेवन पॉइंट आएगा, टेन आएगा, इलेवन पॉइंट वन वन आ जाएगा ना। और जिसकी वैल्यू छह रुपए है, छह इंटू में वन पॉइंट वन वन, तो ये आ जाएगा सेवन पॉइंट वन फाइव। आप कंफ्यूज मत हो, ये मैं समझा देता हूं दोनों चीजें। अब एक है नियर बाय आपने कॉल मांगा, अगर नियर बाय कॉल मांगा तो आपको ये जो मैंने यहां पे कैलकुलेशन किया ना वर्किंग नोट के, मैंने जो शेयर्स बीस हजार थे उसको भी मैंने तोड़ दिया और तोड़ के कितना कर दिया, फुल्ली पेड अप बना दिया। अगर नियर बाय कॉल मांग लेते हो तो वैसे ही फुल्ली पेड अप सारा हो जाना है, कुछ बचा ही नहीं, तो सीधा पैंतीस हजार से जैसे कि आपने यहां पे डिवाइड कर दिया है और ये आंसर हमारा आ गया। लेकिन मानते हो नियर बाय नहीं मानेंगे तो आपको दो ऑप्शन है, एक तो जो आपके पास एग्जिस्टिंग शेयर है या तो उसके शेयर्स के वैल्यू को नंबर ऑफ शेयर्स बदल दो या फिर रुपीस वाला कर दो। रुपीस वाला आसान लग रहा है तो रुपीस वाला कर दो आप, सिंपल सी बात है। दोनों तरीके से आप कर सकते हो। टेन ईयर के अंदर रुपीस वाला करके दिखाया होगा, टेन ईयर के अंदर आंसर देखेंगे तो क्या करा, सेवेंटी, टेन और सेवेंटी सिक्स, तो ये रुपीस। यहां पे सर आंसर जो है सिक्स नाइन, पॉइंट का फर्क आ रहा है, क्यों आ रहा है पॉइंट का फर्क, इसने पूरे डिजिट ले रखे होंगे और कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। आप उसको चेक कर सकते हो, लिया तो हमने यही है और कुछ तो लिया नहीं हमने ऐसा। क्लियर? अब बताइए क्वेश्चन सिक्स हो गया था क्या? रिपीट था, ओके। सेवन, सेवन क्वेश्चन हो गया था।
सेवन क्वेश्चन हो गया था, बताइए। सेवन नहीं हुआ, करा नहीं या फिर हुआ ही नहीं? करा नहीं। कौन सा कैलकुलेशन करना था? इंट्रिंसिक वैल्यू मेथड। कौन सा होता है? नेट एसेट्स मेथड का ही दूसरा नाम होता है इंट्रिंसिक वैल्यू। तो भाई इसको करना है आपने। एट दोनों बताया इसमें, लास्ट ही था। चलो कुछ बुक के क्वेश्चन और भी मुझे कराने थे जो कि मैं भी आ सकता था। क्वेश्चन टेन देख लेते हैं, इसके बाद इसका आगे का हिस्सा यहाँ। ये सारे क्वेश्चन जो मैं करवा रहा हूं ना, ये टेन वगैरह, ये आपके किताब के भी क्वेश्चंस कह सकते हो और एग्जाम में आए हुए भी क्वेश्चंस है। हालांकि ये क्वेश्चन मैं पढ़ के बताऊंगा, अभी हमने कर लिया है क्यूमुलेटिव वाला, तो समझ में आ जाएगा। अगर आप बोलते हो सर ओके I am के समझ में आ गया है तो कोई बात नहीं। चलिए, profit of the company limited, company का प्रॉफिट दे रखा है साठ लाख। प्रॉफिट कितने का था? साठ लाख का। कहता है इसके बाद सब कुछ माइनस किया, टैक्स वगैरह माइनस किया, और जो इक्विटी शेयर होल्डर के लिए पैसा बचा ना, वो बचा पंद्रह लाख रुपए। तो प्रॉफिट फॉर इक्विटी हमारा इसका काम होगा, प्रॉफिट फॉर इक्विटी सर कितने का है? पंद्रह लाख। यहां तक समझ में आया? यानी टोटल कमाया था साठ लाख, उसमें से टैक्स इंटरेस्ट ये सब माइनस किया, तब जाके हमें इक्विटी शेयर होल्डर के लिए जो प्रॉफिट बचा ना, वो बचा सिर्फ और सिर्फ पंद्रह लाख, जिसमें से हमारे पास इक्विटी शेयर होल्डर इतने हैं हमारे, और आपका क्यूमुलेटिव रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर इतने हैं जो कि फुल्ली पेड अप है, और ये पार्टली पेड अप है।
कहता है जो स्टॉक मार्केट, मार्केट के अंदर जो reveal that the share of the company engage in the similar business declaring dividend 15%, मतलब इसी टाइप का जो था रिटर्न वो 15% का डिविडेंड डिक्लेयर किया करता था। और जो equity share at a premium 10%, equity share जो है ना वो महंगे में बिक रहा है मार्केट में। तो सर हमारा इक्विटी शेयर अभी फिलहाल कितने का है? 50 रुपए पेड अप है, लेकिन शेयर मार्केट में इसका भाव 10% एक्स्ट्रा है, प्रीमियम का मतलब एक्स्ट्रा है। तो जो हमारा इक्विटी शेयर मार्केट का होगा, इक्विटी शेयर कैपिटल जो मार्केट का होगा दैट इज 50 तो था प्लस 10% प्रीमियम 5, तो ये आ जाएगा 55 रुपए। सर 100 रुपए पे आपने 10% क्यों नहीं लगाया? क्योंकि जितना शेयर्स पेड अप होता है ना उसी के ऊपर प्रीमियम को हम काउंट करेंगे, ना कि फेस वैल्यू के ऊपर, ठीक है ना। वो जब हम फ्रेश इशू करते हैं ना तब हम फेस वैल्यू पे काउंट करते हैं, यहाँ इशू नहीं हो रहा, यहाँ पे तो कैलकुलेशन कर रहे हैं, वैल्यूएशन कर रहे हैं। What do you are expected market value of the company share to be based on the working on the yield method? Yield मतलब डिविडेंड वाला, वही मेथड कह रहा है कि डिविडेंड वाला मेथड है। तो वैल्यू ऑफ इक्विटी नीचे आंसर देखोगे, डिविडेंड बेस के लिए हमारा कितने का आ गया 55 रुपए, जो कि हमने निकाल लिया कि हमारे वैल्यू ऑफ इक्विटी कितना है 55 रुपए, ठीक है। अब सर प्रॉफिट दे रखा है, प्रॉफिट कितने दे रखे हैं बताओ? 60 लाख, नहीं नहीं ये नहीं है, 15 लाख है ना जो हमारा काम आने वाला है। इसमें से माइनस क्या कर देंगे, प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड दैट इज 12% और 25 लाख रुपए पे 12% होगा क्योंकि 100 रुपए का एक मल्टीप्लाई करोगे तो 25 लाख पे यानी 12 रुपए एक शेयर पे और 25,000 तो 3 लाख का डिविडेंड हो गया। दैट इज ये आ गया हमारा कितने का सर, 12 लाख रुपए का क्या आ गया हमारा, जो अर्निंग फॉर किसके लिए है, इक्विटी शेयर होल्डर। अर्निंग किसके लिए ये, इक्विटी शेयर होल्डर। अब हम डिविडेंड का रेट निकालेंगे, याद है कैसे निकालते थे डिविडेंड का रेट? जो अर्निंग है डिवाइड किससे करते थे, वैल्यू ऑफ इक्विटी। इक्विटी का नाउ वैल्यूएशन कितना है हमारे पास, तो देखा जाए तो 55 रुपए का शेयर है अब तो, है ना। अब शेयर कितने का हो गया हमारा, 55 रुपए का, तो हम लगाएंगे 55 इंटू में 1 लाख इक्विटी, 1 लाख है ना, 1 लाख, हाँ, तो ये आ गया 55 लाख और इंटू में 100, एक मिनट, यहाँ पे जो ओल्ड वैल्यू है वो लिया जाएगा। ओल्ड वैल्यू क्या था हमारा? पचास लाख लिया जाएगा, पचास लाख। तो इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा? चौबीस परसेंट। कितने आ गए? चौबीस परसेंट। नाउ आपका वैल्यू पर शेयर क्या आता है, वीपीएस क्या आ जाएगा सर? हमारा ये वाला रेट चौबीस डिवाइडेड जो पहले से रेट दे रखा था दैट इज इनटू में paid up value, paid up value अब जो आएगा वो कितने का आ जाएगा? पचपन, एटी एट, ये आ गया एटी एट, जो हमारा यील्ड बेसिस पे प्राइस आ गया दैट इज एटी एट। क्लियर है? यानी सर इस सवाल में नहीं क्या सीखा हमने कि अगर कोई शेयर प्रीमियम पे जा रहा हो तो उस हिसाब से क्या करना होगा। ठीक है, एक और सवाल देखें। अब देखेंगे फेयर मार्केट वैल्यू मेथड या डुअल मेथड, लास्ट मेथड है फेयर वैल्यू मेथड या dual method. Sir fair value method या डुअल मेथड क्या होता है? एक हम यील्ड के हिसाब से निकाल देंगे प्राइस और एक निकाल देंगे हम नेट एसेट्स के मेथड से, दोनों को जोड़ के दो से डिवाइड कर दो दोनों आंसर को, यही हो जाता है हमारा डुअल मेथड। ये कौन सा मेथड हो जाता है हमारा? डुअल मेथड। करना कुछ नहीं है, एक एक्चुअल एवरेज क्या है फेयर प्राइस को भी कह देते हैं हम। ठीक है, तो चलिए एक और सवाल देख लेते हैं इस बेसिस पे। हाँ, पचास पेड अप, क्या नीचे पचास लाख पेड अप है, एक लाख शेयर पचास रुपए का। अच्छा ये सवाल इधर है, चलो यहीं लगा देते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ग्यारह का आंसर दैट इज फेयर। अठारह, सोलह, सत्रह। चलिए ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है सर, सारे क्वेश्चन एग्जाम में बिल्कुल, और आपकी किताब में भी क्वेश्चन होगा ये।
चलिए क्वेश्चन थोड़ा क्या कहता है, the company balance sheet of A limited, A limited का बैलेंस शीट है 31/3/2017 का। द कंपनी प्रोस्पेक्टस 2018, 17 और 18 का आर गुड, और जो प्रोस्पेक्टस कहता है बिल्डिंग कहता है अब इतने का हो जाएगा, यानी 3.5 लाख का हो जाएगा। प्रॉफिट लास्ट 3 ईयर का गिवन है आपको कि हर साल इंक्रीमेंट लग जाएगा साहब, कितने रुपए का इंक्रीमेंट लग जाएगा, एनुअल इंक्रीमेंट 50,000 का। और जनरल रिजर्व में हम 25% ट्रांसफर करेंगे। Preference share are to be capital and dividend, कहता है कि preferential share are preferential as a capital and dividend, जो कि प्रेफरेंशियल शेयर का हमें सबसे पहले देना है, वही करना है कि डिविडेंड और ये देंगे। कहता है आगे नॉर्मल रेट, यानी हमें जो रेट मार्केट में नॉर्मल कैपिटल रेट दे रखा है वो 15% है। तो यहां तक की जानकारी से हम क्या निकाल सकते हैं सर, यहां की यील्ड वाला मेथड निकाला जा सकता है। आगे कहता है find out the value of equity, dual method से निकालना है appropriate basis, considering the below of the mention balance sheet of the company. अब डुअल मेथड के लिए हमें दोनों मेथड का आंसर आना जरूरी है, एक नेट एसेट्स मेथड वाला भी और एक यील्ड वाला भी हमारा आना जरूरी है। तो इक्विटी शेयर और यहां पे हमारा एसेट्स दे दिया और एसेट्स के साथ साथ कुछ जानकारी नीचे आपको सारा आंसर दे रखा है। तो पहले हम नेट एसेट्स मेथड से ही निकाल लेते हैं, फिर आ जाएंगे हम दूसरे पे। अरे चलिए, अभी मैं कमेंट किसी का नहीं देख रहा, अभी थोड़ी देर में देखेंगे। सबसे पहले एसेट्स में एक एसेट्स का वैल्यू दे दिया है, बिल्डिंग नेट वर्थ आपको बता दिया है। तो एसेट सबसे पहले क्या दे रहा है, बिल्डिंग। बिल्डिंग कितने का है साहब? सर बिल्डिंग है 3.5 लाख रुपए का। तो मार्केट वैल्यू लेते हैं ना, शायद याद हो आपको। तो इसके बाद प्रॉफिट वगैरह तो यील्ड वाले के काम आएगा, प्रेफरेंस शेयर बाद में देखेंगे, नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न बाद में देखेंगे। अब यहां देख लेते हैं एसेट्स में क्या है। बिल्डिंग वाला तो हो ही गया पार्ट, फर्नीचर के बारे में सवाल ने कुछ नहीं बोला तो लिख ले।
इसके बाद हमारा करंट इन्वेस्टमेंट दे रखा है और फेस वैल्यू ये है और है इतने का, तो हम जितने का वैल्यू है वो लेंगे हम, दैट इज इन्वेस्टमेंट 3,35,000। इसके बाद आपका इन्वेंट्री मार्केट वैल्यू 450 दे ही दिया इसने, इन्वेंट्री 4,50,000। Trade receivable sundry debtor 280। आगे कहता है कैश एंड कैश इक्विवेलेंट है हमारे पास, कितने का, 60,000। आगे कहता है other preliminary expense, preliminary expense तो वैसे भी फिक्टिशियस एसेट्स का, इसको ऐड ही नहीं करना, अगर ऐड होता है तो हम माइनस और कर देते हैं उसको। और कोई एसेट्स बोल नहीं रहा। लाइबिलिटी के अंदर देखा जाए तो सिर्फ फुल्ली पेड अप लाइबिलिटी है, डिफरेंट काइंड ऑफ लाइबिलिटी है ही नहीं, तो टोटल एसेट्स आ जाएगा हमारा, या ग्रॉस एसेट्स भी बोल सकते हो आप। इसमें से लेस क्या आ गया बताओ, 14 लाख कितने, 78,000। इसमें से क्या क्या लेस करना है सर, क्रेडिटर यानी लाइबिलिटी, लाइबिलिटी में क्या क्या है सर हमारे पास, बस ट्रेड पेबल है, ट्रेड पेबल यानी क्रेडिटर। कितने का लेस करना है सर, 48। और क्या माइनस करते हैं सर, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल भी माइनस कर देते हैं सर। प्रेफरेंस शेयर कैपिटल देखिए कितने का, 1 लाख का। अब टोटल आ जाएगा हमारा net assets. Sir net assets बताइए क्या आया, क्या आ गया, 13,30,000। सारी चीजें ले ली हमने। क्या यहां पे हमारा वैल्यू ऑफ शेयर्स निकल सकता है? वैल्यू पर शेयर यहीं निकाल देते हैं, दैट इज 13,30,000। और डिवाइड किससे करेंगे बताओ, नहीं नंबर ऑफ शेयर से। नंबर ऑफ शेयर्स 1 लाख है या 10,000 है, 1,000 है, अच्छा 4,000 है, 4,000। बताइए क्या आएगा, कितने,
तीन सौ पच्चीस।
332.5। पहला हमारा आंसर आ गया नेट एसेट्स मेथड से, नीचे लिखा हुआ भी है नेट एसेट्स मेथड से ये आंसर है, ठीक है। अब दूसरा आंसर निकालना पड़ेगा हमारे, कौन सा, डिविडेंड मेथड। डिविडेंड मेथड से यानी यील्ड मेथड। यील्ड मेथड के लिए हमें प्रॉफिट लेना होगा, सर हेयर प्रॉफिट जो दे रहा है ना, करंट ईयर का प्रॉफिट चार तीस है, पुराने साल का प्रॉफिट नहीं लेते हम, करंट ईयर का प्रॉफिट लेते हैं, दैट इज फोर। और कहता है सवाल में हर साल का इंक्रीमेंट भी लगेगा, कहीं बोल रहा था ये रहा, तो इस साल भी इंक्रीज हो जाएगा। कितने का बचे कितने? और कहता है हम पच्चीस परसेंट रिजर्व में भी देंगे, तो कोई बात नहीं भाई साहब, पच्चीस परसेंट भेज दो रिजर्व में, माइनस में रिजर्व, पच्चीस परसेंट निकाल लो, इसका क्या बनता है? चार अस्सी का पच्चीस परसेंट, वन ट्वेंटी। और सर क्या माइनस करते हैं? प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड भी माइनस कर देते हैं ना, तो प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड देखा जाए तो एक लाख का आठ परसेंट कितने हो जाएगा? और क्या माइनस करते हैं हम? ट्रांसफर टू जनरल रिजर्व तो माइनस कर ही दिया, बस और कुछ नहीं। कितने आ गए? माइनस आठ हजार, थ्री फिफ्टी टू। कितने आ गए हमारे? तीन बावन। थ्री फिफ्टी टू में सबसे पहले अब डिविडेंड निकालना होगा हमें, तो डिविडेंड का रेट कैसे आएगा? Three fifty two divided by value कितने का है? चार लाख। तो ये आ गया, दैट इज एटी एट परसेंट। Eighty eight percent के बाद अब हमें क्या निकालना है? रेट। तो आपका वीपीएस क्या आ जाएगा सर? वैल्यू पर शेयर मैंने बोल दिया इसको, एटी एट डिवाइडेड बाय इनटू में एक शेयर्स का प्राइस सौ, five eighty six, five eighty six point six six आ गया। ठीक है, दोनों से वैल्यू निकल गया। अब डुअल मेथड क्या कहता है भैया, दोनों के वैल्यू को आप ऐड कर दो और डिवाइड टू कर दो, इसे डुअल मेथड कह दो या फेयर वैल्यू मेथड कह दो, दोनों में से कुछ भी कह सकते हो। तो सर दोनों का वैल्यू निकाल के डिवाइड कर देते हैं, तो हमारा हो गया नेट एसेट्स मेथड से या इंट्रिंसिक। ये कितना आया सर? अरे तीन सौ बत्तीस रुपए पचास पैसे। और हमारा यील्ड मेथड पांच सौ पिचासी रुपए सिक्स सिक्स है ना। अब दोनों को डुअल मेथड निकाल लेते हैं। सवाल में देखिए सिर्फ एक ही पॉइंट पूछा गया है, क्या पूछा गया है सर, कहां गया कहां गया? Equity share by dual method, बस एक ही पूछा गया है।
क्या 86 है ये? चलो 86। ये क्या होता है हमारा वीपीएस एज पर कौन से मेथड से, नेट एसेट्स या इंट्रिंसिक बोल लो, प्लस वीपीएस। वीपीएस क्या है? Value per share. Short form लिख रहा हूं, बड़ा लिखने में थोड़ा टाइम लगेगा। ये कौन सा मेथड से? डिविडेंड मेथड। और डिवाइड किससे कर देंगे हम? टू से। दैट इज आपका आ जाएगा 332.50 प्लस में 586.66 डिवाइडेड बाय टू। बताइए, बताइए, 4.6, ये आ गया आंसर हमारा। 658.12 तो आगे पीछे जाए, ठीक है। बताइए किसी बच्चे का डाउट इसमें?